तक हमने कहाँ तक डिस्कस किया था इसके पहले? इसके पहले अभी अभी हम लोगों ने डिस्कस किया कि इन नंबर के बारे में कि ये चारों रिपीट होते हैं बार बार, यानी इनको रिपीट किया जा सकता है, लेकिन इन तीनों लेटर्स को, इन तीनों संकेत को कभी भी रिपीट नहीं किया जा सकता, मतलब इन्हें एक से अधिक बार कहीं भी यूज नहीं किया जा सकता, है ना। आज हम कर रहे हैं अभ्यास प्रश्न, इसमें आपको अभ्यास करवा रहे हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम पहले आपको एक से सौ तक रोमन अंक दिखाएंगे। एक से सौ तक रोमन अंक दिखाने के बाद फिर आगे बात करेंगे। आप कॉपी किताब लेके बैठिए और वैसे ही स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। स्क्रीन पर मैं आपको बहुत जल्दी दिखा रहा हूँ रोमन अंक। अभी तैयार हो ना? तो रोमन अंक आप देख लीजिए, स्क्रीन पर मैं आपको दिखा रहा हूँ। अभी थोड़ा सा कुछ सेकंड रुकिए, दिखा रहा हूँ भाई, बस कुछ ही सेकंड में। ये देखिए, ये रोमन अंक हैं, ठीक है भाई, दिख रहा ना बाबू आप सभी को? देखिए ये एक से लेकर के दस तक के रोमन अंक हैं। क्या आप सभी को क्लियर दिख रहे हैं? इनको मैं समझाऊंगा थोड़ा थोड़ा, मैं लिखना बताऊंगा। चलिए, तो इन नियम के बारे में आप समझ गए। जल्दी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो ना लिखना चाहें वो स्क्रीनशॉट ले लें, बाद में लिख लेंगे कभी भी। एक से सौ तक रोमन अंक कैसे लिखते हैं हम सब दिखा देंगे आपको, और जरूरी भी है, अगर आप परीक्षा दोगे डीएलएड का तो बहुत जरूरी है। कृष्णा जी दिख रहा है? दिख रहा ना भाई? मोहित आपको भी दिख रहा है? स्नेहा, अजय, ठीक है, तो आगे बढ़ें। ठीक है, देखिए साथियों, जो रोमन अंक होता है इसमें एक से लेकर के दस तक सब अलग अलग होता है, मतलब कोई भी दो एक जैसा नहीं होता है, ठीक है भाई। कमेटी मौज पढ़ाई वढ़ाई भी कर लीजिए, अगर काम की चीज़ नहीं है तो जाके पढ़ लीजिए, यहाँ पे टाइम वेस्ट मत करिए। चलिए, एक से लेकर के दस तक क्या है, सब अलग अलग है। आपको स्क्रीन दिख रही है। वन के लिए क्या आई यूज करते हैं, आई मतलब, अरे भाई I for India. दो के लिए डबल आई, तीन के लिए ट्रिपल आई, चार के लिए आई वी, पाँच के लिए वी यानी बी फॉर वैन वाला वी, छः के लिए वी आई, सात के लिए, आठ के लिए नौ, दस। स्क्रीन पे दिख रहा है, देख लीजिए। समझाने वाली बात मैं बता रहा हूँ, समझिए जो समझाना हमें है। इलेवन से लेकर के ट्वेंटी तक अगर हम चलें, नेक्स्ट स्लाइड दिखाइए भाई।
इलेवन से लेकर ट्वेंटी तक। अब इनको देखिए, थोड़ा समझिए साथियों। जैसे अगर हम बात करें ग्यारह की, हाँ इलेवन वन वन इलेवन, आपको पता है कि इनको हम लिख सकते हैं one zero ten plus one. बोलिए, ऐसा लिख सकते हैं कि नहीं? तो मेरे भाई टेन के लिए हम यक्स का यूज करेंगे और आई के लिए, सॉरी वन के लिए आई, यानी इलेवन को जो रोमन अंक में लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, एक्स आई, ठीक है, समझ रहे हो ना। और वन टू ट्वेल्व, ट्वेल्व के लिए क्या करेंगे, इसको हम लिखेंगे वन जीरो टेन और प्लस टू। तो टेन के लिए यक्स का यूज करेंगे, टू के लिए डबल आई, क्योंकि वन से लेकर टेन तक अभी मैं आपको दिखाया था, दिखाया था ना। ऐसे ऐसे आप क्या करेंगे, इनको बढ़ाते जाएंगे, आगे बढ़ाते जाएंगे और हो जाएगा, ठीक है। हाँ दीपक, अरे वो क्लास डिस्कनेक्ट हो गया, दोबारा भेजा हूँ उसी को व्हाट्सएप में, सब में भेज दीजिए हर जगह। जो अभी नया भेजा हूँ टेलीग्राम में उसी को भेजना है। चलिए ठीक है, डन। तो अभी वो लोग भी आ जाएंगे। तो ऐसे इस तरह से आप क्या करेंगे, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन, स्क्रीन पे दिख रहा है ना आपको। यानी आपको क्या करना है भाई, तेरह के लिए आप दस धन तीन में तोड़ोगे, चौदह के लिए दस धन चार में तोड़ोगे, पंद्रह के लिए दस धन पाँच में तोड़ोगे। मतलब, मतलब ये समझिए, जैसे पंद्रह का रोमन अंक लिखना है तो दस का रोमन अंक जो होता है वो लिखेंगे यानी यक्स, और पाँच का रोमन अंक जो होता है यानी वी, यानी ये पंद्रह हो गया। स्क्रीन पे दिख रहा है ना आपको, दिख रहा है ना? तो बीस तक ऐसे बना लेंगे कि नहीं बना लेंगे ना, ठीक है। आगे देखिए, अब बात करते हैं इक्कीस से लेकर तीस तक, सभी बना लेंगे ना, ठीक है। आगे देखिए, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही दिल लगा के देखिए एकदम दिमाग से। क्वालिटी चेंज कर लीजिए थोड़ा सा, अगर आपका इंटरनेट सही नहीं है तो थोड़ा क्वालिटी चेंज कर लीजिए, अच्छा हो जाएगा। चलिए, आपने बीस तक सीख लिया, समझना है सिर्फ बस, याद थोड़ी करना है, याद करने वाली चीज नहीं है। हम्म? बस केवल हमें समझाना है। इसके बाद जब इसको आप बना लेंगे ना तो बड़ी बड़ी संख्याओं को बना लेंगे। एक बात और याद रखना, रोमन अंक में संख्याएं सीमित होती हैं, आप अनंत तक नहीं लिख सकते हो, क्योंकि इसमें जीरो नहीं होता। सबसे बड़ी कमी इसकी ये है, जीरो नहीं होता है, शून्य के बिना मैथ अधूरी है, और रोमन अंक में शून्य नहीं आता कहीं, नहीं, शून्य के लिए कोई रोमन सिंबल नहीं है।
तो ट्वेंटी वन से लेकर थर्टी तक, भाई देखो समझो, ट्वेंटी वन को हम लिख सकता हूँ क्या, ट्वेंटी प्लस वन, और ट्वेंटी का जो रोमन अंक है वो क्या है बाबू, मैंने अभी अभी दिखाया था जस्ट, इधर देख लो स्क्रीन पर, फिर से कनेक्ट हुआ ना। कहते हैं अंधारे की लाठी एक बार है रात। अब हम दूसरे सॉफ्टवेयर से लाइव किए ही नहीं, जहाँ से डिस्कनेक्ट हो जाता है, उससे नहीं करेंगे अब ना, ठीक है। देखो समझो, तो बीस का रोमन अंक में क्या करते हैं भाई बाबू, डबल एक्स होता है और वन के लिए आई यूज करते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि इक्कीस का रोमन अंक डबल एक्स और आई होगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना। इसी तरह से साथी ट्वेंटी टू को क्या करेंगे, हम लिखेंगे ट्वेंटी प्लस टू। ट्वेंटी को रोमन अंक में डबल एक्स से लिखा दिखाते हैं और टू को रोमन अंक में डबल आई से, इसलिए डबल एक्स और डबल आई। इसी तरह से आप सारा बना डालोगे सब, कहाँ तक, ट्वेंटी नाइन तक, ठीक है। भारती समझ में आ रहा है? चुलबुले अंश भाई, चुलबुल समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? थोड़ा बहुत ना, अरे इतना उतना भी आ जाएगा ना, सब दिक्कत नहीं होगी। चलिए, हाजमोला हजम सब चाहे जब, तो ये हाजमोला ही है, देखते जाओ बस। इसी तरह से साथियों तीस इकतीस से लेकर चालीस तक भी होता है, इकतीस से लेकर चालीस तक होता है। देखिए ये ट्वेंटी नाइन तक जाएगा ना, तो ट्वेंटी नाइन में ट्वेंटी प्लस नाइन होता है। ट्वेंटी के लिए डबल एक्स और नाइन के लिए आई और एक्स, मैंने आपको बहुत पहले बताया है। लेकिन जो थर्टी होता है ना, इसके लिए तीन बार एक्स का यूज करते हैं, क्योंकि एक एक्स का मतलब दस होता है, तो तीन बार एक्स मतलब तीस। प्रियंका कुमारी, इंटरनेट बार बार डिस्कनेक्ट हो रहा है, आप लोग जाना नहीं कहीं, ठीक है। आप बिल्कुल कहीं नहीं जाएगा, अब ये हटने वाला नहीं है। इंटरनेट डिस्कनेक्ट हो रहा है, कुछ सेकंड के लिए बफरिंग होगा, आप लोग भागना नहीं। अब हमें कोई ऑप्शन खोजना पड़ेगा अलग से इनके लिए। ये एयरटेल का इंटरनेट है, इस बात को याद रखना। आप लोग जो भी हमारे लाखों दर्शक देखेंगे, कभी भी एयरटेल का ब्रॉडबैंड मत लगाना। मैंने बारह हज़ार रुपया फंसा के इसमें परेशान हूँ, हाँ, ठीक है। एक साल का एनुअल रिचार्ज किया हूँ, हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड है, देता नहीं है दस सौ, नहीं रेगुलर नहीं देता है। तो आप लोग याद रखना, अगर कोई बिजनेस प्लान बना रहा है आपके रिलेटिव में तो बता देना कि भाई एयरटेल का नेट मत यूज करना, कभी नहीं यूज करना। चलो ये तो ज़रूरी है ना हमारे लिए आपको बताना। चलो।
तो ये हो गया, आपने कर लिया कहाँ तक? अब इकतीस से चालीस में चलेंगे। इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, चौंतीस, पैंतीस, ठीक है। आप समझिए, इकतीस को हम लिख सकते हैं साथियों तीस धन एक, हाँ, बत्तीस को लिख सकते हैं तीस धन दो, और तीस के लिए हम तीन बार एक्स का यूज कर सकते हैं। कितनी बार? तीन बार एक्स का यूज कर सकते हैं, और वन के लिए वन आई, ठीक है। और तीस के लिए हम फिर से तीन बार एक्स और टू के लिए डबल आई। ऐसे ऐसे आप पूरा बना लाओगे कि नहीं? पूरा बन जाएगा ना? उनतालीस तक आप बना लोगे ना? बताओ, हाँ बन जाएगा ना भैया, बन जाएगा ना? ठीक है, ओके डन। चलिए बना लीजिए, बताइए आप मुझे जल्दी से आप लोग। चलो थर्टी थ्री का क्या होगा? थर्टी थ्री का क्या होगा जवाब दीजिए। प्रियंका कुमारी बताइए, मैं सामने से हट जाता हूँ। देखिए भारती, अफनेहा, मुझे बताओ फटाफट थर्टी थ्री का क्या होगा। सिर्फ हाँ हाँ ना करो, बोलो और काम भी करो। हाँ, सिर्फ हाँ हाँ नहीं। सबसे पहला जवाब आया है इसमें स्नेहा का, बहुत अच्छे स्नेहा, अभिषेक, कृष्णा, चुलबुले अंश, और कोई एनिमन? भारती का भी आ गया, एक किसी से कम थोड़ी है। क्या समझ रखा है तुम लोगों ने अपने आप को? हाँ? चलो क्या ही भर दूं, ये तो खुली नहीं, ये बहुत छोटी है, अभी इसको बड़ी हो जाने दो। ठीक है आ, भाई चलो अगला बताओ, नेक्स्ट। आप लोग दूसरे का जवाब दोगे तो दो लिख के, ठीक है, कुछ नया अलग तरीके से। थर्टी फोर का क्या होगा? थर्टी फोर का क्या होगा? थोड़ा अलग तरीके से बताना, ब्रेकट में करके या कुछ भी जिससे लगे कि अगले का है। थर्टी फोर का भाई सबसे पहला जवाब चुलबुले का आया है। अब इनको मैं चुलबुले नहीं बोलूंगा, अंश बोलूंगा ओनली बस। चुलबुले वैसे आपका नाम कुछ और होगा ना? हम बिल्कुल बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, लेकिन आप लोग बहुत अच्छा पढ़ते हो, इसके लिए आपको भी धन्यवाद। ठीक है, ऐसे कर लोगे ना, सभी कर लोगे ना उनतालीस तक। लेकिन भाई थोड़ा ब्रेक में आगे ब्रेकर भी है, ये चालीस, चालीस पे ऐसा मत करना कि आके खट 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 ऐसे लिख दो, नहीं गड़बड़ा ही जाएगा, चार बार एक्स नहीं हो। यहीं पे आपको थोड़ा स्टॉप होना है, यहीं पर आपको थोड़ा स्टॉप होना है। हाँ ठीक है, चालीस पे गड़बड़ाएगा। इस पे आपको थोड़ा सा समझना होगा। मैंने जैसे कि आपको कल रूल बताया था।
चुलबुले अंश बेटे का नाम है, इनका नाम रश्मि है। देखो मैंने कहा ना कि इसमें बच्चे नहीं बल्कि बच्चे वाले होते हैं क्लास में, तो कभी लोग मेरा मजाक भी बनाते हैं कि आप ऐसा काहे बोलते हो, हम लोग की तो सदियाँ नहीं हुई है, बच्चे वाले कब हो गए। लेकिन आपकी नहीं हुई ना, जिसकी हुई है उसके तो हैं। चलिए ठीक है, आया समझ में? तो ये चीज़ गलत है, ऐसा नहीं कर सकते हैं आप। इसका नियम मैं आपको बताया था, अगर कल आपने पढ़ा होगा, बताया था ना मैंने। देखो भाई क्या बताया था मैंने, ये कहा था कि 50 का क्या होता है, सी होता है, 50 का सी होता है ना। देखिए साथियों इंटरनेट डिस्कनेक्ट होता है अगर 2-4 सेकंड तो भागना नहीं, अब डिस्कनेक्ट होगा तब भी कटेगा नहीं, फिर बफरिंग करेगा 2-4 मिनट नहीं, एक आध मिनट मान लो, तो जाना नहीं, जाना नहीं, थोड़ा बफरिंग करता है तो ठीक है। आप समझिए यहाँ पर, अच्छा यल होता है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, आप लोग एक्टिव हो ना, हाँ ठीक है, बिल्कुल अच्छे। ये सी का जो है 100 का होता है, यल होता है ना ये। देखो मैं सोच रहा था कि आप लोगों को थोड़ा दिमाग काम कर रहा है कि नहीं, देखिए सब एक्टिव है ना एकदम, बहुत अच्छे। यही तो मैं चाहता था, दिल खुश कर दिया आप लोगों ने। वैसे तो मैं भले भूल के ही लिखा था, लेकिन हाँ आप लोगों ने समझा। ऐसे तो नहीं पढ़ रहे ना, जैसे बचपन में होता था ना, चिड़िया उड़ मैना उड़, बीच में बोल दिया भैंस उड़ गाय उड़, तो दो लप्पड़ पड़ता था। तो कुछ लोग तो ऐसे भी पढ़ते हैं, हाँ जैसे मैं उनको बोला ये जो है, बोलेंगे हाँ वही है, जो बोल रहे हो वही सही है, बाकी कुछ नहीं। जैसे हमारे कुछ राजनी-, राजनीति के सपोर्टर होते हैं, उनके नेता उनके मंत्री जो करें वही सही है, बाकी कुछ सब गलत है। तो भाई अपना दिमाग भी प्रयोग करना चाहिए, आप सही बोल रहे हैं बिल्कुल। इसका यल होता है ना, तो 40 का लिखने के लिए क्या करते हैं पता है आपको? 40 का लिखने के लिए साथियों एक्स एल लिखते हैं। एक्स एल क्यों लिखते हैं? हाँ, एक्स एल कैसे लिखते हैं बताइए, मालूम है? एक्चुअली मैंने कल आपको रूल बताया था, अगर मैं दिखाऊं तो अभी थोड़ा मुझे आगे पीछे खिसकाना पड़ेगा। ये बताया था कि अगर यल के इधर मैं अगर ऐसे खड़ा हो जाऊं तो क्या लग रहा है, दायां बायां ऐसे खड़ा हूं, देखो ये राइट ये लेफ्ट ना, ये राइट ये लेफ्ट, यानी यल के बाईं तरफ अगर यक्स है, इसका मतलब यल वाले मान से यक्स वाला मान घट जाता है। बिल्कुल सही पकड़ा भाई कृष्णा जी ने, बिल्कुल सही। यानी यल का मान 50 होता है और ये बाईं तरफ है इसलिए इसका मान घट जाएगा, मतलब 50 माइनस दस, और इस तरह से यक्स यल का मान 40 होता है। आया समझ में? जो पिछली क्लास नहीं देखा है, हम्म, मतलब तीसरी क्लास, आज ये चौथी क्लास है, वो तो एक इसमें का पार्ट कट गया था अलग है, लेकिन वो भी इसी का भाग है। तो जो तीसरी लाइव नहीं देखा था उसे समझ में कतई नहीं आएगा, उसके जिम्मेदार हम नहीं है, ठीक है। कल ये लेफ्ट और राइट समझ नहीं आया, मैं वही लेफ्ट राइट करने तो आज आया हूँ, आएगा आज समझ में आएगा। हाँ बिल्कुल भाई, आ, सहाना परवीन बिल्कुल करेक्ट, हंड्रेड जो है वो सी का होता है, ठीक है, ठीक है, गुड गुड वेरी गुड। तो ये यहाँ तक तो हो गई कहानी, आगे बढ़ते हैं फिर जैसे जैसे मिलेगा वैसे वैसे बताते जाएंगे। अगला देखिए फोर्टी वन से लेके फाइव जीरो फिफ्टी तक, स्क्रीन पे दिख रहा है? क्यों भैया दिख रहा है कि नहीं दिखा ना सबको? समझिए इसमें क्या कहानी है, इसमें कुछ नहीं करना ज़्यादा, हमें पकड़ना है पचास वाला मान। चलो मुझे सभी पचास का मान क्या होगा, देखिए बार बार डिस्कनेक्ट हो जा रहा है ये। पचास का क्या होगा, पचास का यल होगा ना, आप समझना आगे। थोड़ा सा जूम करें, लेकिन फिर एक बार में दिखा नहीं पाएंगे पूरा। ला भाई जूम कर दिए, चलो एक बार में नहीं दिखा पाएंगे, फिर पैंतालीस तक दिखाएंगे बस। चलो अब अच्छा है, खुश ना। चलिए बताइएगा बिल्कुल, आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, बस बोलिएगा एकदम दिल से। चलिए ठीक है, तो आपको मैंने बताया कि चालीस का क्या है, चालीस का है यक्स यल। एक्स यल क्यों है? क्योंकि यल का वैल्यू पचास होता है मान और एक्स का दस होता है। अगर यल के दाहिनी तरफ, कल मैंने बताया था, क्या बताया था दाहिना बायां, मैंने ये बताया था कि अगर बड़े मान वाला सिंबल, बड़े मान वाला सिंबल छोटे मान वाले के दाहिनी तरफ है तो बड़े वाले सिंबल के मान से जो बाईं तरफ छुटका हुआ बैठा है उसको घटा दिया जाता है। यानी बड़ा मान वाला यल है, छोटा मान वाला ये है, तो ये इसके बाईं तरफ है। चाहे तो हम बोलें कि यल एक्स के दाईं तरफ है, चाहे तो हम ऐसे बोलें कि यल जो है एक्स के क्या है, दाईं तरफ है। चाहे हम ऐसे बोलें कि यक्स यल के बाईं तरफ है, मान क्या हुआ ना, एक्स यल के बाईं तरफ है, दोनों का मतलब एक हुआ ना, तो ऐसी स्थिति में घटा दिया जाता है। अब इसको करिए किनारे, आगे कहानी समझिए। इकतालीस का क्या होगा भाई, आपको चालीस का याद हो जाए बस, चालीस का याद हो जाए बस, आगे बढ़ाते जाओ, खटाखट खटाखट बढ़ाते जाओ। इकतालीस का क्या होगा, चालीस धन एक, चालीस का एक्स एल और एक के लिए आई। इसी तरह बयालीस का क्या होगा, चालीस धन दो, चालीस का तो आपको याद ही हो गया, दो के लिए डबल आई। ऐसे करते जाओ करते जाओ करते जाओ, कहाँ तक, सबको मालूम है एक से नौ तक का। तो भैया इकतालीस ऐसे कर लो, बयालीस तिरालीस ऐसे कर डालो सब।
रेशमी समझ में आ रहा है? अश्वनी कुमार सजातीय विजातीय। देखो भैया बाबू सीरियल से देखते जाओ, सब पढ़ाएंगे लेकिन सब्र रखना पड़ेगा। हाँ कहते हैं ना सब्र करो, सब्र का फल मीठा होता है। चलिए तो इस तरह से आप करते जाएंगे इसको कहाँ तक, 49 तक, और फिर फाइव जीरो फिफ्टी तक। इसमें थोड़ा उल्टा भी पढ़ना पड़ता है। अभी हम पढ़ रहे हैं इकतालीस का, लेकिन हमें पचास का पहले आना चाहिए, तभी हम इकतालीस का कर पाएंगे। ठीक है, मैं सामने ना रहूं, आपका ये छुपा ना रहे, इसलिए बीच बीच में मैं हटता रहता हूं, आपको पूरा स्क्रीन दिखती रहे। ठीक है, चलिए तो भाई समझते चलो। चालीस धन नौ इसे लिख सकते हैं, और चालीस का यक्स यल होता है, नौ का आई यक्स होता है, क्यों सही है ना। पचास के लिए यल यूज करते हैं बस सिंगल। पचास तक हो गया डन। आगे बढ़िए, फिफ्टी वन से देखिए, फिफ्टी वन से देखिए, इसको भी कर लेंगे कि नहीं। देखिए आपको मेन मेन पकड़ना है बस, मुख्य मुख्य पकड़ना है। कौन कौन, आपको टेन का पता होना चाहिए, ट्वेंटी का पता होना चाहिए, थर्टी का होना चाहिए, फोर जीरो फोर्टी, फाइव फिफ्टी, हाँ सिक्स का सिक्सटी मतलब साठ का। तो आप ऐसे बना सकते हैं ना, बोलो बन जाएगा कि नहीं। देख लीजिए स्क्रीन पे आप बना लेंगे ना। पचपन तक दिख रहा है, चलिए पचपन के आगे देख लीजिए, साठ तक, हंड्रेड तक मैं दिखाऊंगा, किसी को आ रहा हो या ना आ रहा हो मैं दिखाऊंगा हर किसी को, ठीक है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, मैं हटा रहा हूँ, टेंशन मत लेना बिल्कुल। अगर मना कर दो तो मैं दिखाऊं भी ना, आपकी आज्ञा सर आंखों पर है। चलिए ये रिवीजन क्लास है, रोमन अंक के लिए कंटिन्यूटी नहीं है ना। चलें आगे, ठीक है। तो पचास पचपन से साठ तक देख लीजिए। देखिए साथियों पचास का होता है यल, और पचास में अगर पाँच जोड़ेंगे तो पचपन हो जाता है। तो पचास का यल और पाँच के लिए भी, इसलिए हो गया पचपन। अगला देखिए इकसठ से पैंसठ तक देखिए। अब यहाँ एक चीज समझना मेरे साथी, आपको साठ का समझना होगा पहले, पहले साठ का समझना होगा। देखिए साठ का क्या होता है मालूम है आपको? एल एक्स होता है। क्या होता है? एल एक्स, क्योंकि एल का मान पचास होता है और यक्स का मान दस होता है। अगर यल के दाहिनी तरफ है यक्स, तो यल के मान में यक्स का मान जुड़ जाता है। अगर बाईं तरफ है तो घट जाता है। यानी अगर ये ऐसे लिखा है, है दोनों वही, केवल अल्टी पलटी है बस। अगर बड़ी मान वाले जो चिन्ह है, बड़ा मान वाला चिन्ह का मतलब यल, उसके बाईं तरफ यानी लेफ्ट साइड कोई सिंबल है तो उसका मान घट जाता है। जैसे बड़ा मान वाला यल है, यल का वैल्यू 50 होता है, इसके लेफ्ट साइड यक्स है, यक्स का मान 10 है, तो ये घट जाता है। यानी फाइनल में ये किसका है, 40 का है। लेकिन मेरे साथी भैया हो, अगर ये ऐसा नहीं ऐसा है, मतलब बड़े मान वाले के दाहिनी तरफ है तो इसका मान जुड़ जाता है, यानी यल का मान 50 और इसका 10, ये जुड़ जाता है, यानी फाइनल में 60 हो जाता है। आया समझ में? ये याद रखना, दाहिना बायां कुछ लोगों को नहीं समझ में आ रहा है, थोड़ा दिमाग का प्रयोग करना पड़ेगा, यहाँ फिर से सोचना पड़ेगा। हम लोग बचपन में यही सीखते थे, दायां बायां नहीं समझ में आता था, मम्मी लोग बताती थी जिससे खाना खाते हो दाहिना है, हाँ, और जिससे शौच जाते हो बहिना बायां है। लेकिन अब कोई उल्टा करता हो तो के लिए तो दायां बायां उल्टा हो जाएगा, तो अब उसका कोई सोल्यूशन हमारे पास नहीं है दायां बायां समझने का। आप इतना अगर दाहिना बायां आप जानते हो, पहले हम लोग के बचपन में ना बैल से खेत जोड़ा जोता जाता था, तो हम लोग जान जाते थे कौन दाहिनवा है कौन बायां है। अरे बहुत बड़ा फर्क पड़ता है, जो बैल दाएं पे चलता है ना हर में, वो बाएं पे कभी नहीं चल पाता है, और जो बाएं पे चलता है वो दाएं पे नहीं चल पाता है। इसमें से कुछ लोग तो बैल हल देखे ही नहीं होंगे, है ना, उसकी आदत पड़ी रहती है। दाएं पे जो रहता है उसको ज़्यादा चलना पड़ता है, इसी से घूमना पड़ता है, बायां वाला आराम से मजे मजे ऐसे करता है। तो दायां बायां आपको यहाँ भी समझना पड़ेगा, लेफ्ट राइट। हम्म, ठीक है। तो यल के दाहिनी तरफ एक्स है तो मान जुड़ जाएगा, यक्स नहीं कुछ भी हो जुड़ जाएगा। जैसे यहाँ देखो, अगर क्या हम्म अगर ऐसे है तो एल बी क्या हो सकता है क्या? ये 55 का क्या होता है, एल बी ही तो होता है, बताया था ना, होता है कि नहीं? 55 का देखो एल बी होता है ना, और 45 का देख लो क्या होता है, बी एक्स एल। अब ऐसा नहीं कि हर किसी में नहीं लागू होता है, 50 से शुरू है ना ये, चूंकि यल का मान 50 होता है तो 50 के ऊपर ही काम करेगा, उसके नीचे नहीं। आगे चलें, हम लोग चल रहे थे क्या 60 के ऊपर ना, तो आप समझ गए। अगर आपको 60 का समझ में आ गया तो इस तरह से आप सारे निकाल ले जाएंगे, ठीक है। मुझे आप लोग 65 का बताओ जल्दी से, मैंने हटा दिया है, नकल नहीं करना। चलो जल्दी से बताइए 65 और 66 का क्या होगा? रश्मि जी बताइए, जल्दी बताइए क्या होगा, फटाफट बताते जाइए।
हो गया गड़बड़। देखो भाई कहीं जाना नहीं, हमारा सिस्टम कभी कभी गड़बड़ा जा रहा है। चलिए ठीक है, आगे आ गए ना हम, चलिए ठीक है। इसका सबसे पहला जवाब रश्मि का आया है और अश्वनी का भी आया है, अपने यहाँ अभिषेक, ठीक है, बहुत अच्छे। तो देखिए साथियों पैंसठ का क्या होगा, बहुत आसान है, सिक्स फाइव सिक्सटी फाइव का क्या होगा, इजी है। जैसे जो साठ का है उसी में पाँच वाला जोड़ देंगे। हम्म, जैसे साठ का क्या है भाई, पैंसठ को साठ धन पाँच लिख सकते हैं, और साठ का एल एक्स होता है ना, तो वी इसके लिए कर देंगे, यही तो होगा, एल एक्स बी ना। हम्म, क्यों भाई सही जा रहा है ना, हो गया। छियासठ का क्या होगा, साठ धन छः, साठ का होगा एल एक्स और छः का होगा वी आई, ये हो गया साठ। तो चलिए जल्दी जल्दी दिखा देते हैं आगे, सत्तर तक देख लीजिए, दिख रहा ना क्लियर एकदम, कोई दिक्कत नहीं ना किसी को। बहुत जल्दी इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, मैं आगे बढ़ता हूँ। देखिए यहाँ पर समझ के चलना, सत्तर में देखिए साथियों, अब सत्तर वाला समझना है क्योंकि दस होता है किसका, एक्स, एक्स का मान दस होता है और साठ का होता है एल एक्स, तो साठ धन दस बराबर सत्तर, यानी एल एक्स और एक्स ऐसा होगा, ठीक है, ओके, कोई दिक्कत इसमें नहीं ना, ठीक है, ओके डन, बहुत अच्छे। चलिए हो गया ना, आगे बढ़े। इसी तरह से साथियों इकहत्तर का हो जाएगा, जैसे सत्तर का आपने देखा उसी तरह से इकहत्तर का हो जाएगा। हाँ, इकहत्तर का सत्तर के बाद होता ही आपको मालूम है। हम्म, सेवेंटी सेवन तक दिख रहा है ना, लिख लीजिए। देखिए इसको भी बता देता हूँ। सत्तर के लिए आपको पता है कि एल एक्स एक्स होता है। अरे उधर मत रखा करो यार, हिल जाता है तो गड़बड़ा जाता है। हम्म, सत्तर का एल एक्स एक्स होता है, तो भाई ये सत्तर का होता है, तो इकहत्तर मतलब क्या होता है, इकहत्तर मतलब सत्तर धन एक होता है ना, तो सत्तर का एल एक्स एक्स हो गया और वन के लिए आई हो गया, बस। इस तरह से आप सारा कर लीजिए। अब मैं क्यों फालतू लिखवाऊं सब। चलिए अस्सी तक करिए।
अस्सी तक करिए फटाफट। अश्वनी ठीक है, बहुत अच्छे। इंटरनेट बहुत गंदा चल रहा है, लेकिन मैं इनको क्या करूं, मैं खुद बेवकूफ़ हूँ। मैंने इसका एक साल का रिचार्ज करा के बड़ी गलती किया, बहुत भारी गलती किया एक साल का रिचार्ज। दोबारा मैं ज़िंदगी में भूल नहीं करने वाला हूँ। अब तो मैंने दस पंद्रह हज़ार फंसा ही दिया इसमें, ये भी गया। इतना गंदा इंटरनेट चलता है कि ये क्लास तक नहीं दे पाता है, और आगे बात क्या करें। चलो अगला देखिए, अस्सी से पचासी तक देखिए। देखिए अस्सी का क्या होता है, यल यक्स यक्स तीन बार। अब साथियों यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है बाबू, समझना। कुछ लोग सोचेंगे कि जब अस्सी का यल यक्स यक्स तीन बार होता है, हाँ, तो नब्बे का यल एक्स यक्स चार बार हो जाएगा, क्या ऐसा होगा? बताइए, नब्बे का यल एक्स यक्स चार बार हो जाएगा, ऐसा होगा क्या? ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। इक्यासी से पचासी तक आपने देख लिया, नहीं देखा है तो वीडियो थोड़ा पीछे करके देखें। अब हम नब्बे तक दिखा देते हैं। चलो छियासी से नब्बे तक देखो। एक्चुअली ऐसा क्यों नहीं होगा, आप जानते हो कि नहीं भाई? यहाँ समझना, अस्सी का जब ऐसा ऐसा हो सकता है, हाँ, इसका मतलब क्या है कि पचास इसका मान है और इसका मान तीस है, इसलिए अस्सी हो गया। लेकिन नब्बे का यल यक्स यक्स ऐसा क्यों नहीं होगा? ऐसा इसलिए नहीं होगा क्योंकि किसी भी सिंबल को तीन से अधिक बार यूज नहीं कर सकते हैं। मैंने पढ़ाया रूल में कि किसी भी सिंबल को तीन से अधिक बार रिपीट नहीं किया जा सकता है। इनकी किस्मतें खराब थी, जब इनकी बारी आई तो गड़बड़ा गई है। ठीक है, तो हंड्रेड का सी होता है, और मैंने बताया है कि अगर बड़े मान वाला लेटर, ऐसे जैसे एक्स एक्स सी, बड़े मान वाला जो सिंबल है, अगर उसके बाईं तरफ छोटे मान वाला सिंबल है, भाई ये देखो यहाँ है, इसके बाईं तरफ है ना, बाएं तरफ ये छोटे मान वाला सिंबल है, तो इसमें से इसका मान घटा दिया जाता है। सी का मान माइनस एक्स का मान बराबर नब्बे, यानी एक्स सी का मान क्या होगा, नब्बे। थोड़ा दिमाग तो लगाना पड़ेगा इसमें, ये थोड़ा कठिन है, मतलब सामान्य मैथमेटिक्स से थोड़ा कठिन है ये। रश्मि आ रहा समझ में? अभिषेक समझ में आ रहा है? हम्म, सबको समझ में आ रहा है ना? हमें लगता है कि इन्होंने लगाया ही नहीं आगे। ऐसे बना लेना आप लोग, मैं बता दूं हंड्रेड का सी होता है, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। इसके आगे बना लेना, इसमें इन्होंने लगाया नहीं स्क्रीनशॉट में, गायब कर दिए हैं भाई, तो मैं क्या कहूँ इनको, ठीक है, अच्छे हैं ये जो भी हैं।
अगला इन्होंने लगाया नहीं है। हम्म तो इस तरह से आपने सौ तक के रोमन अंक देख लिए ना, कहाँ तक के? हंड्रेड अंक के। किसी का कोई डाउट है तो कमेंट करिए, किसी का कोई डाउट है तो कमेंट करिए, जल्दी से बताइए। ये यही था रूल, ये पांचवा रूल था दाहिना बायां तरफ वाला, ये रूल देख लीजिए, कोई डबल नहीं है। अभिषेक हो जाएगा ना, कन्हैया जी हो जाएगा ना? देखिए मुझे लग रहा है कि घंटे भर की क्लास हो गई, एक क्लास सोलह मिनट की इसमें अलग हो गई है, जो पहले चली थी वो आ, क्लास नंबर चार हो जाएगी, ये क्लास नंबर चार ए हो जाएगी, ठीक है, क्योंकि इसे हम पाँच नंबर क्लास तो नहीं करेंगे, ये चार ए हो जाएगी, है ना। ये भी चौथी क्लास है, वो भी चौथी क्लास है, क्योंकि वो अलग से डिस्कनेक्ट हो गई तो उसको भी हमें एक में करना पड़ेगा। अभिषेक जी डीएलएड के लिए साइंस नहीं होगी अभी फ़िलहाल, माफ़ी चाहते हैं, अभी टीचर की व्यवस्था नहीं है। तो मुझे लगता है कि आज आपका ये रोमन अंक वाला ख़त्म हो रहा है, लेकिन हाँ थोड़ा इंपॉर्टेंट और देख लीजिए, लिख लीजिए। सौ से बड़ा अगर होता है तो उनको कैसे लिखते हैं, लिखिए सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ, इनको रोमन अंक कैसे लिखते हैं, कुछ लोग पूछते हैं। तो भैया सौ को सी से लिखते हैं बाबू, इसको डबल सी, इसको ट्रिपल सी। लेकिन याद रहे चार सौ को चार बार सी नहीं लिखेंगे, नहीं सत्यानाश हो जाएगा, सब गड़बड़ा जाएगा, क्योंकि तीन से अधिक बार यूज नहीं कर सकते हैं। तो इसको हम क्या लिखेंगे, डी सी या सी डी, ठीक है, क्या लिखेंगे, सी डी। पाँच सौ का मान डी होता है, ये दाहिना बायां नियम के हिसाब से होगा, इसका मान ऐसे होता है पाँच सौ माइनस सौ, इसलिए ये सी डी होता है। इसी का जस्ट उल्टा ये होगा, छः सौ के लिए डी सी होगा, ठीक है, इसका क्या होगा, डी सी सी होगा। ऐसे आठ सौ हो जाएगा, नौ सौ हो जाएगा डी ट्रिपल सी, लेकिन नौ सौ के लिए डी के बाद चार बार सी नहीं होगा, इसका सी एम होगा, मुख्यमंत्री। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि एम का मान एक हज़ार होता है, एक हज़ार से सौ घट जाएगा, एक हज़ार का कैपिटल एम, सबका एम ही होता है, मतलब सॉरी कैपिटल में ही सबका होता है। इस बात को याद रखना, सबका मान कैपिटल में ही होता है, किसी का स्मॉल में नहीं होता है। वैसे ग्यारह सौ का करना है तो क्या होगा, यम और सी, यम का मतलब एक हज़ार, सी का मतलब इसमें से घट जाएगा, यानी वन थाउजेंड माइनस का हंड्रेड।
डन। इसी तरह से आगे बढ़ेंगे, पंद्रह सौ का मान लो तो भाई पंद्रह सौ का क्या होगा, हंड्रेड मतलब हम्म एक हज़ार का मतलब यम और पाँच सौ का मतलब डी, यानी यम डी। कुल मिला के इसका ये मतलब है एक हज़ार धन पाँच सौ, ठीक है। इसी तरह से साथ ही मेरे दो हज़ार में आगे बढ़ेंगे, एक हज़ार का मान यम होता है तो दो हज़ार का मान कैपिटल एम, ठीक है। इसमें M P M L A सब आ जाएंगे। चलो ए हट जा भाई, हट जा रास्ते से हट जा। पच्चीस सौ का क्या होगा, यम यम डी। हाँ, इसी तरह से तीन हजार का क्या होगा, यम तीन बार, ए रुक के ऐसे, ठीक है। और हाँ, इस सीरीज में अगर हम लिखने की बात करें तो सबसे बड़ी रोमन अंक ये होती है तीन हजार नौ सौ निन्यानबे। इससे बड़ी सीक्वेंस से हम रोमन अंक नहीं लिख सकते हैं, बाकी बीच बीच का लिख सकते हैं वो अलग बात है, लेकिन सीक्वेंस वाला हम इसके आगे कुछ नहीं लिख सकते हैं। इसका हो जाता है तीन हजार के लिए तीन बार यम, और नौ सौ के लिए क्या होता है पता है, अभी मैंने लिखा था ना डी ट्रिपल सी, ऐसे लिख लो डी सी सी, हाँ बहुत बड़ा हो जाता है ये। और आगे एल तीन बार एक्स, वी तीन बार आई, पता नहीं ये सही है और गलत है, समझ गए ना, ये बहुत बड़ा होता है यार, ये इसमें कुछ गलत भी मुझे लग रहा है, लिख लीजिए फिलहाल जो भी है। ग्यारह सौ गलत है, कोई बोल रहा है ग्यारह सौ गलत है, ग्यारह सौ का हो जाएगा एम सी, और मैंने क्या लिखा है, एम सी लिखा है, गलत, गलत नहीं है, गलत नहीं है, हाँ ये गलत लिखा है, सॉरी ये गलत है, ये प्लस होगा बस, बाकी सही है, ये सही है लिखा है, गलत नहीं है, ठीक है, ठीक है, ओके डन। तो समझ गए ना आप लोग, ये मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है, इसको मत लिखो आप लोग, जब हम आगे बढ़ेंगे पढ़ाएंगे तभी लिखवाएंगे इसको, ठीक है। इसके अलावा कुछ इसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट और भी मैं दिखाना चाहता हूँ, थोड़ा सब्र बनाए रखना, स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूँ, थोड़ा रुकना, हम्म, थोड़ा स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, रुक जाओ भाई थोड़ा सा। हम्म, बस कुछ हैं थोड़े से, एकदम छोटे छोटे से हैं। ए भाई जल्दी जल्दी बदल जाए यार, पता नहीं लगा भी है कि नहीं लगा है। कुछ है सीक्वेंस वाले जिनको मैं लिख रहा हूँ।
दिखाना चाहता हूँ। आप लोग समझ गए ना? आ, मुझे लग रहा है कि नहीं मिलेंगे, जाने दो, हटाओ, कोई मतलब नहीं है। जैसे इससे ज़्यादा कहीं काम नहीं लगेगा, डीएलएड में तो इतना सब आएगा भी नहीं, मैंने बहुत कुछ पढ़ा दिया इसमें, बीटीसी में इतना कुछ नहीं आएगा, इतना बिल्कुल नहीं आएगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे। इस तरह के और भी रोमन अंक बना लेंगे। इसमें मैंने बीटीसी का चार गुना ज़्यादा पढ़ा दिया है। हाँ, लेकिन ये अपच नहीं करेगा, आपको नॉलेज होना चाहिए, पूरा फुल नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। इसलिए मैंने थोड़ा नहीं पढ़ाया, पूरा फुल पढ़ा दिया। ऐसा मैं कभी नहीं पढ़ाया आज तक यूट्यूब, ऐसा मैं सिर्फ PVR Study के ऐप में पढ़ाता था, पेड वाले में जो पैसा जमा करते थे। लेकिन मैंने सोचा कि कुछ आप लोगों को भी दिया जाए, देश के लिए अच्छा होगा, है ना, इसलिए मैंने इतना डिटेल में पढ़ाया है। लोग बहुत ही अच्छी तरीके से ना जो बचा हुआ है ना उसे कहते हैं ना एकदम चाट डालो इसे, है ना। तो इसमें क्या करना है, रोमन अंक में नंबर को कैसे लिखेंगे, इनके ज़्यादा से ज़्यादा अभ्यास करने हैं, ठीक है। आप मुझे एक उद, उदाहरण बताइए, छोटा सा है, नन्ना भर का। जैसे 41 है तो इसको रोमन अंक में कैसे लिखेंगे बताइए। और ये क्लास सिर्फ डीएलएड वालों के लिए नहीं है, किसी के लिए भी, सबके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है, हर किसी के लिए है ये। तो मैं आपको एक से लेकर सौ तक पहले रोमन अंक की स्क्रीन पे दिखा दूंगा कुछ कुछ सेकंड के लिए, और फिर हम आपको ये भी बताएंगे कि आप 500 को रोमन अंक में कैसे लिखेंगे, आप 1000 को रोमन अंक में कैसे लिखेंगे, आखिर आप 3000 को रोमन अंक में कैसे लिखोगे। भाई रोमन अंक बड़ी खतरनाक अंक है ये। जैसे आपको मैंने कल बताया था, जो बच्चे कल जुड़े थे उन्हें मालूम होगा, संख्या पद्धति में कुल दस अंक होते हैं। हाँ, दशमलव संख्या पद्धति, सॉरी, हाँ, दशमलव जो संख्या पद्धति होती है आपकी, उसमें कुल दस अंक होते हैं। बाइनरी संख्या पद्धति में कुल दो अंक होते हैं। बाइनरी संख्या पद्धति वो कंप्यूटर वाली भाषा होती है जिसमें जीरो और वन सिर्फ दो ही होता है। जो रोमन संख्या पद्धति है इसमें कुल सात सिंबल होते हैं, अंक नहीं, संकेत बोलते हैं, सिंबल बोलते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। तो एक से लेकर दस तक आप स्क्रीन पे देखिए, दिख रहा ना आप सबको? एक से लेकर दस तक तो आसान है, ठीक है। इसमें कुल कितने सिंबल यूज होते हैं आपको पता है रोमन अंक में? भाई सबसे पहले तो वन यूज होता है, ये सॉरी आई, एक्स यूज होता है, हाँ। आ, एक मिनट में आपको कुछ बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट देने वाला हूँ, थोड़ा सा रुकना, मैंने लिख के कहीं रखा हुआ है क्योंकि हर चीज़ याद नहीं रहता है। हम्म देखो आई एक्स सी एम, ये चार हो गए। इसके अलावा और भी कुछ होते हैं, कौन कौन से? एक तो वी होता है, एक डी होता है, एक डी और कौन होता है, एल।
ये होता है ना, ठीक है, डन, समझ गए ना आप लोग। तो ये कितने हो गए टोटल, सात हो गए ना, एक दो ये तीन चार पाँच छः सात। साथियों इसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको देने वाला हूँ, पूरे क्लास का सारांश ये है इसमें कि इसमें सिर्फ चार की रिवीजन यानी पुनरावृत्ति हो सकती है, सिर्फ चार की पुनरावृत्ति हो सकती है और बाकी के तीन की नहीं होती है। ठीक है, आप सोच रहे होंगे मैं क्या कर रहा हूँ, तो मैं गार रहा था इसको भिगो के, जिससे इससे मिटा सकूँ। हाँ हाँ ठीक है। पुनरावृत्ति का मतलब क्या है, पहले कुछ एग्जाम्पल आपको सिखाएंगे तो आप समझ पाएंगे। देखिए साथियों, जो 500 है ना, 500, आ, मैं आपको थोड़ा दिखाना चाहता हूँ, लेकिन बहुत सारे यहाँ पर लगाए गए हैं, इसलिए थोड़ा टाइम लग सकता है आपको दिखाने में। जो 500 होता है इसको एक लेटर से लिखते हैं, डी से, यानी आप कहीं आप सिर्फ डी लिख दिए, इसका मतलब 500। ठीक है, 1000 को साथी किससे लिखते हैं, यम से। किससे लिखते हैं, यम से। और अगर 3000 है ना तो इसे हम लिख सकते हैं 1000 धन 1000 और धन 1000, बोलो लिख सकते हैं तीन बार ना इसको, तो इसका रोमन अंक तीन बार यम होगा और सब कैपिटल में ही लिखा जाता है, इस बात को भी आप लोग याद रखना, कोई स्मॉल में नहीं लिखा जाता है। आपको समझ में आ रहा है ना? कमेंट करके हाँ हाँ कुछ बोलते रहिए, हूँ हाँ नहीं बोलेंगे तो फिर मज़ा नहीं आ रही, ये जान लीजिए आप, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा है। हम्म? कैपिटल एम, हाँ तो मैं बता क्या रहा था, इसमें से मेरे भाई इन चारों को रिपीट किया जा सकता है, मतलब ये क्या होते हैं, रिपीट होते हैं। ये तीनों कभी भी रिपीट नहीं होते हैं, मतलब आप पूरे जितने भी रोमन अंक की कहानी है उसमें कहीं भी आप इनको डबल नहीं पाओगे, ये हमेशा सिंगल रहते हैं, पूरी जिंदगी कुंवारे ही रहते हैं। समझ गए ना मानवेंद्र सिंह, समझ गए कि नहीं? ये कभी रिपीट नहीं होते हैं, ये रिपीट होते हैं। आप कहोगे कहाँ रिपीट होते हैं, देखो दिखा रहा हूँ कहाँ होते हैं, दिखा रहा हूँ, बस थोड़ा सब्र बना के रखो, दिखा रहा हूँ। इनको आपने लिख लिया होगा, देखिए दिखा रहा हूँ। ये क्लास देखने के बाद आपको रोमन अंक से संबंधित अगर कोई भी शिकायत रही ना तो बताना, पढ़ाना छोड़ देंगे हम, सच्ची बता रहे हैं, सब बंद करके साधु बन जाएंगे हम। लेकिन हाँ, दिल लगा के पूरा पढ़ना एकदम, वैसे दिल लगाना जैसे तुम लगाते हो जहां नहीं लगाना चाहिए वहां, बस यहाँ तो थोड़ा देर लगाना है, हरदम नहीं लगाना है। देखिए आ, जैसे मैंने कहा कि ये चारों रिपीट होते हैं ना, तो मेरे भाई जैसे अगर हमें तीन लिखना है तो तीन के लिए हम तीन बार आई लिख देते हैं, ये हो गया रिपीट।
ठीक है, डन। अगर हमें ट्वेंटी लिखना है तो ट्वेंटी में हम डबल एक्स लिख देते हैं, ट्वेंटी भी हो गया। समझते चलो फटाफट, ठीक है। यानी आई एक्स, समझ रहे हैं ना, <laughs> ये दो हो गया। अब आगे समझना, सी ना, मैंने कहा कि सी भी रिपीट होता है। अगर 200 लिखना है तो क्या डबल सी, ये रिपीट हो रहा है ना। अगर 300 लिखना है मेरे भाई तो ये ए रुक जा, 300 के लिए ट्रिपल सी, अरे वो ट्रिपल सी कंप्यूटर वाली नहीं। और मैंने कहा कि ये भी रिपीट होता है, तो चचा तुम्हारी जगह कहाँ से आएगी? अगर मैंने 2000 लिखा तो इसको हम डबल एम लिख सकते हैं, ये 2000 वाली नोट हो गई। आया कुछ समझ में? मैंने कहा कि मेरे भाई इनमें से सात टोटल संकेत हम रोमन अंक में यूज करते हैं, पूरी इनकी कहानी में केवल सात अंक यूज होते हैं, सात संकेत, सिंबल, अंक नहीं बोलते इन्हें, हाँ। लेकिन इनमें से चार ऐसे हैं जो रिपीट होते हैं, इनके जोड़े क्या तीन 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 का जोड़ा बन जाता है, लेकिन ये बेचारे तीनों सन्यासी ही रहते हैं, ये कभी डबल तिबल होवे नहीं करते हैं, अकेले अकेले रहते हैं। कैसे रहते हैं अकेले? देखो समझो, समझो भाई, समझो समझो। जैसे एक बी का मान पाँच होता है, हाँ, एक बी का मान पाँच होता है ना, समझ रहे हो? तो दस के लिए हम कभी डबल बी नहीं लिखेंगे, वैसे भी दो बी भी एक साथ कभी नहीं रह सकती, दूर दूर ही रखना पड़ता है ना, जानते हो ना आप लोग, समझदार हो ना। तो ये डबल बी भी कभी इकट्ठा नहीं हो सकती, ये नियम के खिलाफ हो जाएगा फिर, ये ऐसा नहीं हो सकता है। हाँ, अगर दस लिखना है तो आप इनके लिए अलग सिंबल यूज करोगे, एक्स, एक्स यूज करोगे, समझ गए ना। सिस्टम की बैटरी लो हो गई, इसे मैं चार्ज में लगाऊंगा, तब तक आप लोग थोड़ा सब्र बना के रखिएगा, जाइएगा नहीं। एक मिनट भाई रुक जा, लगा के नहीं गया लड़का ये, नहीं समझ में आएगा बिल्कुल टेंशन मत लेना, बस बता देना एक बार कि हाँ नहीं आया। हाँ भाई, जिनको बड़ी अपनी कहानी बताना है बाबू, निवेदन है, नंबर चल रहे हैं उन पे कांटेक्ट करें, हेल्पलाइन नंबर पे। हाँ ठीक है, हेल्पलाइन नंबर पे कांटेक्ट करिएगा। चलिए, तो हम बात क्या कर रहे थे? हम बात कर रहे थे कि ये चारों संकेत रिपीट हो सकते हैं जिनके उदाहरण ये हैं, लेकिन ये तीनों कभी रिपीट नहीं होते हैं। जैसे देखिए, ये अगर डबल बी इकट्ठा लिखेंगे तो ये गलत माना जाता है, ठीक है। ये क्या है? ये गलत है, ये रॉन्ग है, ऐसा नहीं लिखा जा सकता है, लेकिन ये सही है, ये सही है।
सभी कमेंट करते रहो फटाफट, और क्लास को लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलना, बहुत बड़ा पाप होगा अगर लाइक नहीं करोगे आज। चलो इसको मैं अब मिटाऊं, ठीक है, नहीं मिटाऊंगा नहीं। आगे देखिए, समझिए, मैंने कहा कि कभी भी क्या ये तीनों डिजिट रिपीट नहीं हो सकते। कैसे? जैसे देखिए एक और यहाँ पर इस खाने में देख लो भैया, दिख रहा ना ऊपर, जैसे एक डी का मान 500 होता है, होता है, ये याद रखना, डी का मान क्या है, 500 होता है, यानी 500 को रोमन अंक में डी से लिखते हैं, ठीक है। तो मेरे भाई 1000 को कभी भी हम डबल डी नहीं लिखेंगे, ये गलत है, मतलब ये रिपीट नहीं हो सकता है। जैसे हम 200 को 200 को डबल सी लिख दिए हैं, ये लिख सकते हैं। क्यों 200 को हम डबल सी लिखे हैं? क्योंकि सी को, सॉरी, रोमन अंक में 100 को सी से दिखाते हैं, यानी सी को प्रदर्शित करने के लिए, सॉरी सी को नहीं यार, 100 को प्रदर्शित करने के लिए सी यूज करते हैं, 500 को प्रदर्शित करने के लिए रोमन अंक में डी यूज करते हैं, हम्म? 1 को प्रदर्शित करने के लिए आई यूज करते हैं, 10 को दिखाने के लिए यक्स, 100 को सी, 1000 को यम। मैं सिखा के आ रहा हूं, अगर बिल्कुल तन मन से पढ़ेंगे, धन नहीं, यहाँ पे धन नहीं लग रहा है इसलिए मैं तन मन धन नहीं बोला, तन मन और दिल, हाँ तीन लगाइएगा। मन और दिल दोनों अलग अलग चीजें होती हैं। मन कभी दिल की नहीं सुनता है, दिल कभी मन की नहीं सुनता है, है ना। दिल लोगों का कहीं और लगा रहता है, मन कहीं और लगा रहता है। तो भाई दोनों यहीं पे लगाना, तब समझ में आएगा, ठीक है। चलो तो ये हो गया डन। देखो नीचे हेल्पलाइन नंबर चल रहे हैं, जिनके ज़्यादा चुल्ल परी है ना उस पर चले जाओ, कांटेक्ट करो, यहाँ पे परेशान ना करो, ठीक। चलो ये हो गया, समझ गए। मैंने क्या बताया? मैंने ये बताया कि इन तीनों को कभी भी रिपीट करके नहीं लिखा जा सकता, अगर लिखते हो तो वो गलत है। हाँ, जैसे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये हो गया। इसमें कुछ और एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, इनको मैं मिटा दूँ तो अच्छा रहेगा, नहीं तो ये बहुत ओवर हो रहा है और ज़्यादा होने के बाद जानबे करते हो कि वो माइंड के ऊपर से बह जाता है। तो जो नहीं लिखे थे वीडियो थोड़ा बैक करेंगे, ये सब फिर से दिखने लगेगा, लिख लेंगे।
आगे बढ़ें भाई, जो भी नए साथी हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे। हाँ, जो नए साथी हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे, याद रखना। कोई पूछ रहा था कि अगर हम सन्यासी हो जाएंगे तो हमारी वाइफ का क्या होगा, इतनी सारी वाइफ हैं क्या करेंगे इनका सबका, पहले ये बताओ। मतलब कहाँ है पता है आपको? नहीं बताएंगे, बाद में बताएंगे। चलो देखो इधर। हाँ, अब कुछ लोग और भी सवाल सोच लेंगे मेरे बारे में। हाँ, तो जैसे तीस है ना, तीस है ना, तो तीस को साथियों हम क्या लिखते हैं? ट्रिपल एक्स लिखते हैं, आपको पता है क्यों? अब अगले नियम पे चलें, अगर नियम दिखाएं तो ऐसे हम आपको नियम दिखाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। एक बात मुझे ये बताओ, क्या फिर चालीस को ऐसे लिख सकते हैं? आज अभ्यास की क्लास है ये, ये अभ्यास प्रश्न वाली क्लास है। कल आपने क्लास पढ़ा था रेगुलर, इसमें अभ्यास करना बहुत जरूरी है क्योंकि बिना अभ्यास के पता नहीं चलेगा। तो मैं नियम दिखाना चाहता हूँ कुछ, कहाँ गए भाई? आ, क्योंकि यक्स को रिपीट कर सकते हैं, गर्ल गैलेक्सी बोल रही कि भैया यक्स को रिपीट कर सकते हैं, इसलिए आप ऐसा लिख सकते हैं, ठीक है। स्नेहा बोल रही यक्स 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 कितनी बार लिख सकते हैं? हे भगवान कहाँ हो, उठा लो भाई जल्दी से। इसको नहीं बोले, जाने दो। कल मैं क्या पढ़ाया था, यही सब तो पढ़ाया था, कहाँ थे आप लोग? हम्म? देखिए अब मैं नियम की दिखाता हूँ, ध्यान दीजिए स्क्रीन पे, स्क्रीन दिख रही ना? लिखा है यदि किसी संकेत की पुनरावृत्ति होती है तो जितनी बार आता है उतनी बार उसका मान जोड़ दिया जाता है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं थी, मैंने आपको बता दिया, आप समझ गए। एक यक्स का मान दस होता है, इसलिए तीन यक्स मतलब तीस हो गया। लेकिन इस नियम का भी खंडन हो जाता है। इस नियम का खंडन कहाँ हो जाता है कि चालीस में हम चार बार यक्स नहीं लिख सकते, ये गलत है, ये गलत है। क्यों? क्योंकि किसी भी डिजिट को तीन से अधिक बार, डिजिट नहीं सॉरी सिंबल, अंक तीन से अधिक बार यूज नहीं किया जा सकता है, यानी ये गलत है। चालीस के लिए ये गलत है, ठीक है। तो ये क्या है, गलत है। इसके लिए यक्स यल या एल एक्स में से कुछ होता है, आपको मालूम है क्या होता है, बाद में बताएंगे। इसका जो मान मैंने लिखा था वो गलत है, ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है। तो मैं एक काम करूं, पहले आपको एक से सौ तक लिखवा दूं। तो साथियों इसको क्या पढ़ेंगे मैंने आपसे पूछा था, आप लोगों ने इसका जवाब दिया था और इसको मैंने पूछा था, है ना। तो आप मुझे इसको बताइए क्या पढ़ेंगे, एक मिनट में जल्दी से कमेंट करिए, इसको क्या पढ़ेंगे।
बताइए क्या पढ़ेंगे, कोशिश करिए। देखिए मैं बताता हूँ, जैसे आप अभी तक गिने हो, पढ़े हो, है ना, उसी तरह से इसको भी करेंगे। समझिए, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, यानी ग्यारह करोड़। क्या होगा? ग्यारह करोड़। और ग्यारह करोड़ के बाद कुछ नहीं बच रहा, सिर्फ जीरो जीरो है और तीन है, तो हम क्या बोलेंगे? ग्यारह करोड़ तीन। क्या बोलेंगे? ग्यारह करोड़ तीन। ठीक है, रामेश्वर साहू जी बहुत अच्छे भाई, रामेश्वर जी वेरी गुड रामेश्वर जी। चलिए तो अब हम ये अंकों शब्दों वाली कहानी खत्म करते हैं। <clears throat> मन्नू तिवारी जी आप भी आ गई, बहुत ही खुशी की बात है कि आप जुड़ गए। आप लोग जो भी लोग एक्टिव थे वो लोग जुड़ गए, ठीक है। <clears throat> तो जो लोग छूट गए वो बाद में देखेंगे। <clears throat> अब हम अगले टॉपिक पे आते हैं जिसका नाम है स्थानीय मान <clears throat> यानी प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू आपने पढ़ा होगा बहुत जगह, इसके पहले मैंने बेसिक मैथ में पढ़ाया है, लेकिन अब सिलेबस के अकॉर्डिंग जो क्लास चल रही है इसमें भी पढ़ाना जरूरी है, तो ठीक है, इसमें भी आगे बढ़ते हैं फटाफट। स्थानीय मान बहुत ही आसान होता है। इसमें आप में जातीय मान तो है नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं जातीय मान या जिसे फेस वैल्यू बोलते हैं वो कभी बदलता नहीं है। किसी भी नंबर का अगर हमें जातीय मान या फेस वैल्यू निकालना है तो वो वही नंबर होता है जितना रहता है, ठीक है। यहाँ पे समझना, आगे क्या करना है हमें देखना है यहाँ पे, आ, समझना भाई समझना। जैसे मैंने नंबर लिखा थ्री सेवन नाइन टू फाइव, तो इसमें हमें क्या सीखना है? स्थानीय मान। हाँ, स्थानीय मान ना, ठीक है। आ, मुझे लग रहा है कि थोड़ा ब्लर टाइप का दिख रहा है, बहुत क्लियर नहीं दिख रहा है क्या? थोड़ा जूम कर दिया जाए क्या? ये पतल की पेन अच्छा नहीं चलती, मुटकी सही है। चलो देखो, फिलहाल मैंने लिखा three seven nine five nine two five. देखिए बहुत ही सिंपल सा तरीका है। अगर इसमें हमें फाइव का प्लेस वैल्यू निकालना है, मैं एक एक नंबर का बताऊंगा, एक एक नंबर का बताऊंगा। अगर फाइव का प्लेस वैल्यू निकालना है तो हम क्या करेंगे, इस नंबर को लिखेंगे फाइव को, इंटू गुणा का चिन्ह लगाएंगे और फिर वन लिखेंगे। ये प्रक्रिया हम सभी में करते हैं, जितने का भी प्लेस वैल्यू निकालेंगे सब में। तो फाइव का वन मैंने क्यों किया यहाँ पे समझना, एक्चुअली फाइव के बाद में कोई नंबर नहीं है, इसलिए अगर कोई नंबर नहीं है तो इसके बाद में शून्य नहीं लगता है। अगर कोई नंबर होता तो इसके बाद क्या करते हैं, जीरो लगा देते हैं। तो कोई नंबर नहीं इसलिए नहीं लगा जीरो, तो ये फाइव हो गया। इसी तरह से हम टू का निकालेंगे तो टू इंटू क्या करेंगे, वन, ये तो हर किसी में करते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, आप देखो टू के बाद कितनी गिनती है, मुझे बताओ, बताइए कि टू के बाद कितने डिजिट हैं। आप देख रहे हैं टू के बाद में सिर्फ वन डिजिट है यानी फाइव, तो वन जीरो यहाँ पे हम लगा देते हैं बस, ठीक है। ये चीज याद रखना, ऐसे ही होता है। तो ये हो गया ट्वेंटी। इसी तरह फिर नाइन का प्लेस वैल्यू फाइंड करेंगे तो नाइन लिखेंगे इंटू वन, ये नंबर लिखेंगे जो भी नंबर रहेगा इंटू वन, ये सब में करेंगे, ये चीज हर किसी में करेंगे सब में। उसके बाद नाइन के बाद कितने डिजिट है, वन टू, टू डिजिट है तो यहाँ पे टू सुनना। इस तरह से आपका ये हो गया नाइन हंड्रेड, ठीक है, डन। ये हर एक अंक का मैं स्थानीय मान बता रहा हूँ इसमें। सैंतीस हजार नौ सौ पच्चीस में मैंने पहले पाँच का स्थानीय मान निकाला, फिर दो का निकाला, फिर नौ का निकाला, और इस तरह से आप सात का भी निकाल लीजिए। सात का प्लेस वैल्यू क्या होगा, सेवन इंटू वन, और कितना जीरो भाई, सेवन के बाद में कितने अंक है गिन लो, एक दो तीन, तो तीन शून्य लगा लीजिए, यानी सेवन थाउजेंड। समझ में आया ना भारती, आया समझ में? अंश आया समझ में? मन्नू, सबको समझ में आया? ठीक है, आया तो ठीक है, ठीक है। चलिए बताइए, अब मुझे ये बताइए कि five seven three two five, इसमें थ्री का प्लेस वैल्यू डिस्कनेक्ट हुआ, फिर मुझे नोटिफिकेशन कहने दिया, ये चल रहा है ना, इंटरनेट गड़बड़ा गया फिर से, इसलिए ऐसा हो रहा, लेकिन अब कटने वाला नहीं है, अब टेंशन नहीं लेना आपको। अब बफरिंग करेगा तो कहीं जाएगा नहीं, आपको कहीं जाना नहीं है, बफरिंग करेगा भी तो कहीं जाएगा नहीं है, कटने की इसकी हिम्मत ही नहीं है, ठीक है। छवि गुप्ता आप भी आ गई, ठीक है, बहुत अच्छे। इन्होंने बताया तीस हजार, भाई ये जो तीस हजार बता रहा है उसका तो गलत है। आ, मन्नू, आ, अंश और अभी तक वो भी नहीं दे रहा है, बफरिंग कर रहा है ना बीच बीच में, बफरिंग कर रहा है ना। अभी तक ये नोटिफिकेशन देता था, रिकनेक्ट होता था, फिर आज नोटिफिकेशन भी नहीं दे रहा है। चलिए ठीक है, आप लोग बताते जाइएगा जो भी है, हम लोग को आज तो पार करना ही है। तो इसका थ्री हंड्रेड होगा, क्या होगा, थ्री हंड्रेड। हाँ अच्छा, ऊपर वाले का थ्री हंड्रेड होगा, ठीक है, जो भी। अच्छा इसका बताया था तीस हजार, ये अब मुझे समझ में आया, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। मैंने इसमें पूछा था भाई, इसमें पूछा था, इसमें, ठीक है, आप लोग जान गए। तो इस तरह से आप, मुझे लगता है कि स्थानीय मान सीख गए, इसमें बहुत ज़्यादा सवाल कराने से कोई मतलब है नहीं।
इसमें मेन होता है दशमलव वाला स्थानीय मान, लेकिन दशमलव वाला आपके सिलेबस में तो नहीं है फिलहाल, लेकिन हम बता ही देते हैं। हम्म ठीक है, ऊपर वाले का तीस हजार, नीचे वाले का तीन सौ, लेकिन मैं ये कंफ्यूज हो गया था ऊपर नीचे वाले में इसमें, इसलिए मुझे लगा कि आप लोग गलत बता रहे हैं। ठीक है, देखिए एक और बता दीजिए दो चार, तब फिर आगे बढ़े। हाँ, इसमें अगर आपसे दो का प्लेस वैल्यू पूछा जाए तो सबसे पहले कौन बताएगा? देखते हैं कौन सबसे पहले बताता है। आप लोग समझ गए हो तो फिर आगे बढ़ा जाए। हम दो का प्लेस वैल्यू आपको बताना है, what is the place value of two, बताइए जल्दी करिए। अंश ट्वेंटी थाउजेंड, भारती, छवि, मनु, अमृतराज, ठीक है भाई, कोई दो हजार ना बताना, बेइज्जती नहीं करना है, ठीक है। और कोई एनीवन? देखिए कुछ लोग तो छूट गए पिछली क्लास में, पिछली क्लास डिस्कनेक्ट हुई, वो खुद ही डिस्कनेक्ट हो गए। तो आप लोग थोड़ा टेक्निकल नॉलेज भी रखिए, याद रखिए अगर कभी भी हमारी क्लास बीच में कट जाती है तो आप PVR study लाइव सर्च करेंगे और एक बार नहीं दस बार सर्च करेंगे जब तक मिल नहीं जाएगा, क्योंकि हम क्लास छोड़ के जाने वाले नहीं हैं। एक बार डिस्कनेक्ट हो गई दोबारा से हम लाइव करेंगे तो आप दोबारा जुड़ जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़े तो ट्वेंटी थाउजेंड सही आंसर है, बीस हजार आएगा। इस नंबर को ऐसे लिखेंगे, इंटू वन लगाएंगे, इसके बाद में चार अंक है, यहाँ वन टू थ्री फोर, तो चार थी शून्य लगाओगे, तो चार थी शून्य लगा दो। इसके बाद ना क्या करना है, ट्वेंटी थाउजेंड आ गया ना, समझ में आया ना। अब हम बात करते हैं दशमलव संख्याओं का स्थानीय मान। दशमलव संख्याओं का स्थानीय मान कैसे करते हैं, अब यहाँ पे ध्यान देना। हाँ, दशमलव वाले संख्याओं का स्थानीय मान कैसे करते हैं, देखिए यहाँ पर एक थोड़ा सा लॉजिक समझने वाला है। जैसे मैंने दिया 5.37, देखिए इसमें दो पार्ट होता है, एक पूर्ण संख्या का पार्ट होता है, एक अपूर्ण संख्या होती है। अगर हम बात करें मोटा मोटा तो इसे हम लिख सकते हैं five plus zero point three seven. बताइए कितने लोग एग्री हैं? ऐसा हो सकता है ना, ऐसा हो सकता है ना? ये सब एग्जाम आएंगे, हाँ बिल्कुल एग्जाम में आएंगे, क्योंकि सिलेबस में है तो कुछ ना कुछ आएगा ही। अब सीधा सीधा नहीं पूछेगा, उल्टा मुल्टा पूछेगा, कुछ ना कुछ पूछेगा, ठीक है। देखिए अब मैं बताता हूँ क्या करना है। अगर स्थानीय मान इस संख्या का निकालना है तो इसका तो सिंपल में निकलेगा वैसे जैसे आप पढ़ते आए हो, इसमें कुछ नहीं करना है। जैसे इस स्थानीय मान इसका पांच का पांच ही होगा, सेम वैसे होगा जैसे मैं कहीं अकेले फाइव लिख दूं, और आपसे पूछूं फाइव का प्लेस वैल्यू बताइए तो फाइव है होगा, क्योंकि इसके आगे पीछे कुछ है ही नहीं है। आगे नाद ना पीछे पगा करे पीछे नाचे गधा। हम्म तो इसका पांच ही होगा। वैसे इसका भी क्या होगा, पांच होगा। लेकिन बात गड़बड़ाती तब है जब इसके आगे पीछे कोई ना कोई होता है। अब देखिए, हाँ, इसका अगर प्लेस वैल्यू निकालना है जो दशमलव के बाद में है तो इसमें दिमाग लगाना है। लगाना क्या है, देखिए इधर समझिए, हमें ये नंबर लिखना है, इसका एक कंपेयर कर देते हैं बगल में, और सेवन के बाद जितना नंबर है उतना शून्य लगा लेना है, यही बताते हैं ना। वैसे इसमें भी करना है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग करना है, थोड़ा सा अलग। उसमें नंबर लिखने के बाद हम पीछे देखते थे कि उस नंबर के, जो नंबर का प्लेस वैल्यू करना है उसके पीछे कितने अंक हैं। पीछे का मतलब बात करें तो दाहिने साइड, मतलब नंबर के राइट साइड। लेकिन इसमें उल्टा है, इसमें पीछे नहीं, इसमें आगे देखेंगे, ठीक है, समझ रहे हो, इसमें आगे देखेंगे। तो ये मैंने थ्री तो लिख लिया, इंटू इसमें वन होता था, इसमें वन नहीं, वन अपान वन होता है, ऐसे होता है, ठीक है। इसमें क्या करना है, वन अपान वन करना है। अब भैया इसके आगे कितना जीरो है, ओ सॉरी कितना अंक है, कुछ है बताइए, दशमलव और थ्री के बीच में कोई है? हम्म कुछ नहीं दिख रहा है ना। अगर कुछ नहीं भी होता है तब भी यहाँ पे क्या करते हैं, हम एक जीरो बढ़ाते हैं। भाई छवि गुप्ता आपका सही था, आपका डिलीट कर दी, तब भी क्या करते हैं, एक जीरो बढ़ाते हैं। इस तरह से ये थ्री अपान टेन बनेगा, ठीक है। आप इसको भी आंसर बता सकते हो या फिर आप इसे दशमलव में चेंज कर दीजिए तो ये भी आंसर है। देखिए यही कहते हैं ना कंफ्यूजन, कुछ लोग बताए थे आंसर फिर डिलीट कर दिए, उनको लगा ये तो गजब गलत बता दिए, बेइज्जती हो गई। जैसे होता नहीं कोनो कोनो बच्चा को कोई चीज आता रहता है और कोई थोड़ा हट के डपट के पूछा, हाँ तीन पचे पंद्रह होता है, पूछा तो कहा हाँ होता है, फिर डपट के पूछा पंद्रह होता है, कहेगा नहीं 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 अठारह। तो ऐसे डाउट में मत रहिए, क्लियर करते जाइए। अब देखिए आगे बढ़े, इसी को उठा के इधर ले आइए और इसमें मुझे सेवन का बताइए। देखिए एकदम क्लियर हो जाना चाहिए, मैंने जो जो टॉपिक लिखा था सारे टॉपिक क्लियर हो जाने चाहिए, ठीक है। मैंने तीन टॉपिक आज लिखा था, ये तीनों क्लियर हो जाए क्लास में, बस मेरा इतना ही मतलब है।
अगर हम इसी को इधर ला के लिखें, इसमें सेवन का प्लेस वैल्यू फाइंड करनी है तो क्या होगा, थोड़ा समझिए क्या करना है भाई साहब। हम्म, पहले सेवन को लिखना है, इंटू वन अपान वन करना है, ये मैंने बताया था। अब इस नंबर के पहले कितना अंक है, इस नंबर और दशमलव के बीच में कितने अंक हैं, तो भैया इस नंबर और दशमलव के बीच में एक अंक है, वो है थ्री। तो एक अंक अगर रहेगा तब यहाँ दो जीरो बढ़ाएंगे, अगर यहाँ कोई अंक नहीं था तब भी एक जीरो बढ़ाए थे, ये याद रखिएगा। अगर उस नंबर जिसका हम प्लेस वैल्यू फाइंड कर रहे हैं और दशमलव के बीच में एक अंक है तो हम दो जीरो बढ़ाएंगे, अगर दो अंक है तो तीन जीरो बढ़ाएंगे, पांच अंक है तो छह जीरो बढ़ाएंगे, मतलब जितना रहेगा उससे एक अधिक। ठीक है, याद रखिएगा। बस हो गई कहानी खत्म। तो ये हो जाएगा seven upon one hundred equal हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो सेवन। इसमें एक और भी जुगाड़ बता दें आपको, ये तो तरीका हो गया नियम अनुसार हल करने का, बेईमानी करने का तरीका सीख लीजिए। सिर्फ आंसर लाना है तो बेईमानी करने का तरीका ये है, जैसे देखिए फाइव पॉइंट थ्री सेवन ना, अगर सिर्फ आंसर से मतलब है ना तो आप एक काम करो, वो नंबर लिख दो चुप्पे से जितना है, हाँ। उसके बाद देखिए इसके पहले क्या है, एक अंक है ना, इस अंक की जगह पे जीरो लिखिए, इस अंक की जगह पे जीरो लिखिए और दशमलव की जगह पे जस्ट दशमलव लगा दीजिए और इस अंक की जगह पे भी जीरो, यानी जितने भी अंक हैं उसके पहले सबकी जगह पे जीरो कर दीजिए। इस सेवन को यहाँ ऐसे लिख लिया, इसकी जगह पे जीरो, दशमलव की जगह पे दशमलव जीरो, आंसर आ गया। ऐसे भी आप कर सकते हैं। ठीक है, डन, कोई दिक्कत नहीं किसी को, लिखिए, हो गया ये भी। किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं ना? ठीक है, ओके। तो ये चलिए ठीक है, हो गया डन। तो आप समझ गए। अब मुझे एक बात बताइए, इधर देखिए और बताइए, अगर मैंने इसमें लिख दिया वन, मुझे इसमें वन का प्लेस वैल्यू कोई बताएगा? बताइए वन का प्लेस वैल्यू क्या आएगा? जल्दी करिए फटाफट बताइए क्या आएगा, वन का प्लेस वैल्यू क्या आएगा, जल्दी करिए, मैं कुछ और भी एग्जाम्पल दे रहा हूं। देखिए ऐसा नहीं कि सिर्फ इतने पढ़ लिया बस हो गया, बहुत सारे एग्जाम्पल करे रहेंगे ना तभी बेहतर है। मैथमेटिक्स ना जितना ज़्यादा अभ्यास करिए उतना अच्छा होता है। अंश का आंसर आ गया, कन्हैया लाल यादव, ठीक है, ये ए हो गया मान लीजिए बी। इसमें बताइए बी वाले में सात का स्थानीय मान कितना आएगा? आ, इसमें दो का स्थानीय मान, जो जो टिक कर रहा हूं वो वो बताना है। चलो जिसको जिसको टिक कर रहा हूं उसका उसका स्थानीय मान आपको फाइंड करना है। जल्दी करिए फटाफट, दशमलव में बताइए। मन्नू, छवि, कन्हैया, भारती, अमृतराज। क्यों बीटीसी में सिर्फ लड़कियां ही पढ़ती हैं का, लड़के लोग नहीं पढ़ते हैं? हाँ, एक्चुअली लड़के लोग थोड़ा गधा टाइप के होते हैं, सो जाते हैं जल्दी ना। हम्म, जबकि ऐसा नहीं है, लड़के लोग को मैथ आती है और लड़कियां लोग पढ़ना चाहती हैं, दोनों बात सही है ना। चलिए ठीक है, तो आया किसी का? सभी समझ गए ना? मैं बता देता हूं आंसर। पहले वाले का आएगा जीरो पॉइंट जीरो जीरो, हम्म, दशमलव के बाद में दो जीरो रहेगा ना, और फिर वन रहेगा। अगला वाले में सेवन हंड्रेड आएगा। इसमें दशमलव से कोई मतलब ही नहीं, इसमें दो के पहले चार जीरो रहेगा, मतलब दशमलव और दो के बीच में, ठीक है। बी वाला हम बता दें, ठीक है ठीक है मन्नू जी बिल्कुल। देखिए इस तरह का नंबर अभी मैं स्टार्टिंग में बताया था, इसमें हमें दशमलव से कोई मतलब नहीं है, हमें सिर्फ पूर्ण संख्या जो दी है इतने से ही मतलब है। अगर हमें सेवन का निकालना है तो वही सेवन हंड्रेड होगा ना यहाँ से। इस तरह की संख्याओं में जिसमें दशमलव भी लगा है उसमें बाद वाली दशमलव से कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। इसमें भी वैसे हो जाएगा, मैंने बताया ना अभी भाई, दशमलव और इस गिनती के बीच में चार गिनतियां हैं ना, तो चार जीरो रहेगा, यानी जीरो पॉइंट एक दो तीन चार हो गया आंसर। इसमें देखिए एक है गिनती है, एक है, तो जीरो पॉइंट जीरो और तीन। ये शॉर्टकट तरीका है, बाकी डिटेल तो मैं बता ही चुका हूँ। सी का आंसर दिए हैं, ठीक है, वेरी गुड, कोई दिक्कत नहीं। तो मैंने सब बता दिए हैं, अब कुछ बचा वचा नहीं है। हाँ, ये पहला टॉपिक है, अंकों को शब्दों में, पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर। दूसरा क्या पढ़ेंगे, सामान्य संख्याओं का स्थानीय मान, ठीक है, दिख तो रहा ना, स्थानीय मान मतलब प्लेस वैल्यू, या फिर बात करें यहाँ पर पूर्ण संख्याओं का स्थानीय मान, ठीक है, समझ रहे हो ना आप सभी? किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बताइए। मैथ की भाषा में इसे पूर्ण संख्या बोलेंगे। और जिन लोगों को थोड़ा बोरिंग सा लग रहा है ना अभी शुरू शुरू में, वो लोग इसको पढ़ के बताएं क्या लिखा है, इसको पढ़ के बताएं, उसके बाद इसको बताएंगे, इसका नाम बताएं, संख्या में कैसे बोलेंगे। जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर ना, तो इसको हम बोल देते हैं कि एक हज़ार एक सौ पचहत्तर है ना, वैसे वो दोनों का नाम बताएं मुझे, कैसे क्या पढ़ेंगे इसको। तब तक मैं इधर टॉपिक क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। आ, क्या करेंगे भैया, अब पूर्ण संख्याओं का स्थानीय मान मतलब place value of whole number, ये करेंगे। और दशमलव संख्याओं का, यानी जो अपूर्ण संख्याएं होती हैं, इनका भी हम लोग पढ़ेंगे स्थानीय मान। ये बड़ा कठिन होता है दशमलव वाला ना, ऐसा लगता है जिन लोगों को नहीं आता है, बाकी बहुत आसान है। मैथमेटिक्स एक बहुत ही लवली सब्जेक्ट है, अगर आप थोड़ी सी भी मोहब्बत कर लो इससे ना, जितना उससे करते हो जिससे बेवफाई और धोखेबाजी हो जाती है ना, उसका आधा परसेंट भी इससे कर लो, देखो कभी ये मतलब धोखा नहीं देने वाला है, है ना। बुकें बहुत ही वफादार होती हैं, आप पढ़ो तो कभी। चलें आगे, ये चीज़ें पढ़ेंगे। आ, और भी जो भी अगर टॉपिक आता है बीच में टाइम तो हम उसको भी कवर करेंगे। इतना चीज़ क्लियर है, इसका कोई जवाब नहीं दिया अभी तक। मैंने कुछ सवाल पूछा था भैया, तुम ही लोग से पूछा था। इसको पढ़ेंगे तिरपन हजार दो सौ सत्रह, तिरपन हजार दो सौ सत्रह है ना। और इसको क्या पढ़ेंगे, इसको तो पीछे से गिनना पड़ेगा, हाँ गिनना पड़ेगा ना। इसको पढ़ेंगे तिरपन लाख उनतीस हजार तीन सौ अठहत्तर। लेकिन ये कैसे हम समझ गए कि तिरपन लाख है, ये तिरपन हजार है, ये चीज बड़ी बात है। हम यही तो सीखने वाले हैं, हम्म यही तो सीखने वाले हैं। रूबी गौतम ने कहा तिरपन हजार दो सौ सत्रह। अच्छा, इतना देर में, ऐसे तो बिहान हो जाए फिर। चलो, और कोई एनीवन, कोई नहीं ट्राई किया। चलिए ठीक है, मैं बताता हूँ स्टार्टिंग से। देखिए साथियों, बहुत ही आसान है, आपके सिलेबस में है, चैप्टर में, इसलिए मुझे स्टार्टिंग से ही बताना है। और पानी तो इस समय इतना ठंडा है ना कि मतलब पूछो ना क्या होने वाला भाई, मतलब कहते हैं ना चार दिन तक खाने को ना मिले ठीक है, लेकिन नहाना ना पड़े ठंडी में। चलो ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये कपड़ा ना मुझे पानी में भिगो के तब यहाँ पोंछना पड़ता नहीं तो मिटता नहीं है। <clears throat> ठीक है, तो <clears throat> कैसे पढ़ते हैं इसका पूरा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पे समझिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, आ, सुने हो कि नहीं? हम्म, सुने हो ना? आ, तो चलो बता ही देता हूँ फिर सिस्टम से आओ। चलो <clears throat> देखिए, जैसे मान लेते हैं कि हम कोई एक नंबर देके उसका एग्जाम्पल देंगे तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। हम्म, नंबर के माध्यम से, ठीक है। थोड़ा सा रुक जाओ भैया एक मिनट, यही तो मेरी कमी है, ये पोंछने रगड़ने वाली। देखिए जैसे मैंने कोई नंबर लिखा सात तीन दो, हाँ समझिए इसको क्या पढ़ेंगे, आ, पूरा सिस्टम मैं बता रहा हूँ, समझते जाइए, ठीक है। देखिए ठीक है, ओके डन। इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, करोड़। हम सिर्फ यहीं तक आपको बताएंगे भी, करोड़ के ऊपर नहीं बताने वाले हैं, क्योंकि इतना ही आपके पाठ्यक्रम में है तो मैं उतना ही पढ़ाऊंगा, एक भी पॉइंट में इसमें ज़्यादा नहीं पढ़ाऊंगा, क्योंकि ये कोई विशेष मतलब का नहीं है। हाँ, कहीं आपको इससे बड़ा पढ़ना नहीं पड़ेगा, न तो आप इससे ज़्यादा पैसा कमा के रखे हो और ना इससे ज़्यादा कुछ लेने वाले हो, तो करोड़ तक बहुत है, है ना। चुलबुले अंश जी, नेटवर्क की प्रॉब्लम है। सरवन गोस्वामी, आप कब सोते हैं? भाई अभी तुम्हें सब बताऊंगा कब कब क्या क्या करते हैं, रुके रहो थोड़ा सा, <clears throat> ठीक है। तो ये क्या है? ये है इकाई, हाँ, ये क्या है? ये है दहाई। जो मैं लिख रहा हूं इसको लिख लीजिए तभी समझ में आएगा। ये क्या है? सैकड़ा। अभी इंग्लिश में भी बताऊंगा, इंग्लिश में इसको बोलते हैं वंस, टेंस, हंड्रेड, ठीक है। इंग्लिश में बताऊंगा, थोड़ा सा सब्र रखिए। इसको बोलते हैं, फिर ऐसे क्या होता है? हजार, और ये हो जाता है दस हजार। दिख तो रहा है ना, जिसका नेटवर्क गड़बड़ होगा इंटरनेट ना भैया बाबू, वो अपना थोड़ा सा वीडियो का क्वालिटी चेंज कर लीजिए। यूट्यूब में सेटिंग होती है ना ऊपर क्वालिटी बदलने का। एक्चुअली क्या है, जो ऑटोमेटिक इंटरनेट पे रहता है ना, जिसका इंटरनेट गड़बड़ रहता है उसको अच्छा नहीं दिखता है, ये होता है। तो आपको लगता है कि मेरा वीडियो खराब है, नहीं, हम फुल एचडी में आपको लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं, वो आपकी प्रॉब्लम होगी, ठीक है। तो आप सही कर लीजिए अगर किसी का गड़बड़ है तो। देखो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, उसके बाद क्या होता है? लाख। ये मटकी से लिखने में ज़्यादा अच्छा बन रहा है, लेकिन बड़ी महंगी ये स्याही ज़्यादा खाती। लाख के बाद दस लाख, ठीक है। समझना पूरी कहानी, बहुत ही विस्तार से बताऊंगा, टाइम भले लग जाए लेकिन एक एक को समझ में आना चाहिए। हाँ ठीक है, चलिए उसके बाद करोड़, ठीक है। अब समझिए ये कितने डिजिट का है, पहले इसको गिन लीजिए कितने डिजिट का है भाई। मोटकी कहने से कोई चिढ़ रहा है हाँ, मोटकी कहने में मजा भी बहुत आती है। चलो बाद में बताएंगे आगे कहानी। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, कितना है? आठ ना। आ, आगे भी बढ़ा सकते हो, करोड़ के बाद दस करोड़, हाँ फिर अरब, ऐसे कुछ होता है ना, लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ अरब खरब। फिलहाल हम लोग यहीं तक अभी सीखते हैं, अभी छोटे हैं ना, बड़े हो जाएंगे तब तक जब तक लड़के बच्चे होंगे। चलो देखो आगे देखिए। हाँ तो अब भैया यहाँ पे समझना, ये बताओ जो ऊपर नंबर लिखी है, हम्म ऊपर जो नंबर लिखा है इसको क्या पढ़ेंगे एक बार बता दो तो। हम्म जैसे होता नहीं कौन कौन लड़का कौन कौन लड़की अगर नंबर मांगता है, अगर वो ऐसे बता दी, लिख ले बेटा लिख ले, नौ अरब बहत्तर करोड़ हाँ सत्तानबे लाख अस्सी हजार तीन सौ बारह, तो मैथ का स्टूडेंट नहीं होगा तो लिख ही नहीं पाएगा। समझ रहे हो ना? <laughs> समझ रहे हो कि नहीं? अब जैसे मान लो कि मोबाइल नंबर है, मोबाइल नंबर में थोड़ा कम पड़ रहा ना ये आ, तीन तीन छः आठ ही पड़ रहा है, दो और बढ़ा दें हम उधर, लेकिन पहले इतना समझ लीजिए, नहीं बढ़ा ही देते हैं, चलो बढ़ा लो, दो और बढ़ा लो जिससे कि ये आ, मोबाइल नंबर बन जाए, ठीक है। चलो और बढ़ा लेते हैं, आ, चार इस पे मैंने लिख दिया, इधर साइड मुझे कैमरा थोड़ा घुमाना पड़ेगा, अभी रुकना भागना नहीं कहीं, हाँ कैमरा मैं घुमा दूंगा, इधर टेंशन मत लेना। और संयोग बस अगर ये किसी का नंबर बन जाए ना तो ये एकमात्र संयोग होगा, मैंने लिखा अंजाद करके, ठीक है। चलो तो भाई इसको क्या पढ़ेंगे, इसको खींच के यहाँ ला रहा हूं, देखना ध्यान देना। करोड़ के बाद क्या होगा, दस करोड़, हाँ, और करोड़ के बाद क्या आता भाई अगले स्टेप में, लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ के बाद अरब ना, हम्म अरब ही तो आता है भाई, देख के बता दो मुझे कहीं से नकल करके, यही तो होता है। चलो अब मुझे बताओ जल्दी से फटाफट, आपके पास दो मिनट का टाइम है, इसे टोटल कैसे पढ़ेंगे हम लोग। जैसे मैं थोड़ा सा डेमो बता दूं आपको, चौरानबे अरब तिहत्तर करोड़ पच्चीस हजार, ऐसे कुछ करके पढ़ेंगे क्या? चलिए छोटे से पहले हम लोग पढ़ते हैं, फिर बाद में बड़ा वाला देखेंगे, पहले छोटे से, छोटे से आ जाओ भाई। देखिए यहाँ पे समझना, जैसे मैंने लिखा तीन सात पाँच, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है इसको लगभग सब पढ़ लेते हैं, इसको लगभग हर कोई पढ़ लेगा कि ये 375 होगा। लेकिन अब 75 300 कैसे होगा, आइए बताते हैं। देखिए इसको क्या बोलते हैं भैया, इसको बोलते हैं इकाई। इंग्लिश वाले भी सुन लें, लिखूंगा नहीं इंग्लिश में क्योंकि हमारे अधिकतर स्टूडेंट सब हिंदी वाले हैं, शुद्ध हिंदी नहीं बोल पाते हैं, वो देसी भाषा में बोलते हैं। देखो इंग्लिश में इसको बोलेंगे ones, tens, hundred, thousand, ten thousand, lakh, ten lakh, crore, हाँ सॉरी ये नहीं, पहले ये बोलेंगे ये, ठीक है, करोड़, फिर दस करोड़, फिर अरब, ओके। इंग्लिश में ऐसे होता है। अगर हम इसको इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में बात करें तो ये सब खिचड़ी हो जाएगा। हाँ, आप कहोगे एक बार हिंदी में बताया, फिर इंग्लिश में, फिर इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में, फिर आपके दिमाग में ना रत्ती भर बैठेगा नहीं, इसलिए मैं इंटरनेशनल नंबर सिस्टम में इसमें बात नहीं करूंगा और मुझे लगता है आपके सिलेबस में भी नहीं है, ठीक है। अगर होगा सिलेबस में तो बताएंगे। चलो आगे बात करते हैं। हाँ तो भाई इसको क्या बोलते हैं, इकाई। इंग्लिश में इसको बोलेंगे वंस, वंस। इसको क्या बोलेंगे, दहाई। इसको इंग्लिश में बोलेंगे टेंस। इसको क्या बोलते हैं, सैकड़ा। सैकड़ा का मतलब होता है सौ, ठीक है। इंग्लिश में इसको बोलते हैं हंड्रेड। क्या बोलते हैं, हंड्रेड। हम्म, तो जिस पे हंड्रेड आ रहा है उसको आप सौ बोलोगे, ठीक है। क्या बोलेंगे उसे, सौ बोलेंगे। तो हंड्रेड किस पे आ रहा है बोलो, हंड्रेड किस पे आ रहा, या सैकड़ा किस गिनती पे पड़ रहा है भाई? इस पे इकाई पड़ा था, इस पे दहाई पड़ा था, सैकड़ा तीन पे पड़ रहा है ना, तो जिस पे सैकड़ा पड़ रहा है उसको पकड़ लो। हमने तीन को पकड़ा, हाँ, और सैकड़ा मतलब सौ, तो तुम बोलो तीन सौ। क्या बोलोगे भाई, तीन को पकड़ लो तीन, और उसके बाद सैकड़ा आ रहा है नहीं तीन सौ। और ये सेवन फाइव सेवेंटी फाइव तो तुम बचपन से पढ़ते आए हो गिनती, हाँ भाई ये पचहत्तर तो पहचान ही जाओगे, दो अंक वाली गिनती, इसमें तो मुसीबत है नहीं किसी को, पहचान जाओगे ना। तो क्या बोलेंगे, तीन सौ पचहत्तर। वैसे खुदा ना खास्ता मान लो इसमें एक गिनती और आगे बढ़ गई होती तब क्या होता। हम्म, देखिए आगे, आ, एक दो तीन ना, इसमें ले लो चार, एक गिनती मान लो और आ गई तब क्या होगा? अरे रब्बा बड़ी मुसीबत आई, अब क्या होगा। देखो इधर ये एक और बढ़ गया ना सैकड़ा, फिर ये क्या हो गया हजार, क्या हो गया ये हजार, इसको बोलेंगे थाउजेंड, थाउजेंड, ठीक है। तो अब समझना कहानी अलग हो गई। अब अब 375 से काम नहीं चलेगा, अब क्या होगा, हम्म, अब क्या होगा, अब भाई यहां पर आ जा रहा है, इसका क्या पढ़ रहे हैं हजार ना, तो आप बोलोगे हजार, लेकिन कब, पहले उस गिनती का नाम बोलोगे, गिनती का नाम बोलने के बाद तब उसका नाम बोलोगे नीचे जो है। जैसे होता नहीं शादी हो जाती है कहीं नाम बताते हैं ना, तो पहले हस्बैंड का नाम बताते हैं फिर अपना। देखो इधर समझो तो क्या हो जाएगा ये कुछ लोग तो समझ ही नहीं पाए होंगे हमारा एग्जाम्पल, अभी बाद में डिटेल में बताएंगे। ये चार है ना, तो बोलेंगे चार फिर हजार, यानी चार हजार फिर तीन सौ फिर पचहत्तर। आ रहा समझ में ना? अब इससे छोटा मैं क्या बताऊं, इतना टाइम तो इसमें ऐसे लग जाता है। कुछ लोग वैसे कर आते हैं मन मन, पता नहीं कहाँ पढ़ा आ रहा है इतना छोटा छोटा। हाँ रूबी गौतम, ठीक है रूबी, बहुत अच्छे, वेरी गुड। इसको इतना छाप लीजिए आप लोग, हो गया डन। चले आगे। तो आप लोग मुझे इसी तर्ज पे एक बता दो, पहले बता दो तभी आगे बढ़ेंगे। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग सीखे हैं कि नहीं सीखे हैं, ये बताओ भैया। चलो इसको जो बता लेगा ना, हम जान लेंगे कि आप सीख गए हो, थोड़ा दो स्टेप आगे। जल्दी बताइए भाई, आवाज कहीं नहीं जाने वाली है, मैं जानबूझ के बंद किया था। अरे कभी कभी बीच बीच में परेशान करना भी तो जरूरी है ना, नहीं तो तुम लोग सो रहे हो, आ, कुछ तो ऐसा आराम से रख के रजाई में सो गया होगा, तो धीरे धीरे मम्मी लोग सुन रही होंगी, हाँ पढ़ रहा है बिटिया पढ़ रही है, बेटा ना पढ़ रहा है, और फिर आवाज़ बंद हो गई तो सोचेंगे अरे लग रहा है क्लास बंद हो गई का, तो कम से कम मम्मी झांकने तो आएंगी देखने, तो पता चल जाएगा ना कि तुम सो रहे हो पढ़ रहे हो। क्या पढ़ेंगे इसको और इसको? भाई कन्हैया लाल बहुत अच्छे, Kanhaiya very good, very good Kanhaiya ji बहुत अच्छे। इसको बता दो क्या होगा, चलो जल्दी करो फटाफट फटाफट बताए रहो। हम्म हो गया, आगे बढ़े, जल्दी करिए। आठ हजार पैंतीस मन्नू तिवारी बहुत अच्छे, वेरी गुड। और कोई एनीवन? भाई जल्दी जल्दी बताओ यार, ऐसे मजा नहीं आ रही। एक और बताइए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इसको क्या बोलेंगे? ये थोड़ा अलग है, थोड़ा लॉजिक मतलब थोड़ा लगाना पड़ेगा इसमें एक्स्ट्रा। चलें ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। देखिए आप लोग अगर कोशिश नहीं करोगे तो हम बंद कर देंगे, जान लो, बिल्कुल मजा नहीं आ रही, मतलब हम ऐसे बड़बड़ाते रहें का। हाँ अरे कुछ तो होना चाहिए कोई सुनने वाला। आप ये समझ लो कितना मुश्किल होता है एक बंद कमरे में पढ़ाना जहां कोई ना हो। हाँ बगल वाला कहता है ससुरा पागल हो गया, चिल्लाता रहता रहती भर, ऐसे समझ लो। भाई कोई किसी से बात करता तो आगे कोई होना चाहिए ना। आप सोचो यहाँ क्या है, यहाँ एक ऑपरेटर भी नहीं बैठा रात में, मैं अकेले सब देखता हूँ, लैपटॉप मेरे सामने, आप समझ रहे हो ना। अगर बच्चे बैठे रहते हैं क्लास में, थोड़ा हाव भाव दिखता है, हाँ कोनो इधर मुंह टेढ़ कर रहा है, कोनो हंस रहा है, कोनो रो रहा है, कुछ भी कर रहा है। यहाँ तो कोई है भी नहीं, ये दीवारें दिख रही हैं, चारों तरफ लाइट दिख रही है, कैमरा दिख रहा है, लैपटॉप दिख रहा है, और क्या दिख रहा है। अब मैं तुम लोग कमेंट भी ना करो तो मैं क्या करूं, किससे बड़बड़ाऊं? हाँ भाई कुछ तो करो। चलो सौरभ, रूबी, प्रीति, ठीक है, और कोई एनीवन? हाँ तो फिर आगे बढ़े। इसमें अगर आप लोग कहो तो और आगे मैं बता दूं, लेकिन इसमें और आगे का मुझे नहीं लगता कोई मतलब है। अरब दस अरब होता है, फिर खरब होता है, दस खरब होता है, हाँ नील होता है, दस नील, पदम दस पदम, ऐसे ऐसे बढ़ता जाता है, लेकिन कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो ये सब आप लोग समझ गए। राहुल शर्मा, देखो जो चुपचाप देख रहा है ना, अब मुझे गरियाने का मन कर रहा है उसको, सही बता रहे हैं, मतलब जो कमेंट नहीं कर रहा है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कैसी बात कर रहे हैं, सही बता रहे हैं, चुपचाप मत देखो, कुछ ना कुछ बोलते रहो। चलो ठीक है, इतना हो गया। तो अब क्या करें, देखो इधर साइड समझो, देखिए हमारी कोशिश होती कि आप लोग जागते रहें, इसलिए हम कुछ इधर उधर की बातें भी बोलते रहते हैं, नहीं बहुत मुश्किल होता है जगाना ठंडी में। हाँ ठंडी में जो बिस्तर में घुसा हुआ है मोबाइल लेके, वो पढ़ क्या रहा है भगवान ही जाने, तो उसको जगाने के लिए कुछ बीच बीच में बातें बोलना जरूरी होता है, जिससे वो जागता रहे, है ना। तो ये हो गया, आप लोग इसको कर लोगे। आगे बढ़े, इसमें कुछ और देते हैं, कुछ अलग सा, थोड़ा बड़ा सा ना। हम अभी तक आपको केवल दस हजार तक ही बताए हैं, हजार तक ही बताए ना। देखिए यहाँ पे समझिए, जैसे मान लेते हैं कि हमने अभी तक आपको मान क्या लेते हैं, चार ही गिनती तक बताया था, अब पांच गिनती तक बढ़ा लेते हैं। बताइए आ, इसको क्या पढ़ेंगे? ये थोड़ा एक अंक और बढ़ गया ना, बढ़ गया ना, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक नहीं बच्चा, पहले टॉपिक तो अभी पूरा होने दो। इसको क्या पढ़ेंगे? देखिए ऐसे गिनते हैं, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। यहाँ पर एक चीज समझना आपको, अगर जहां दस आया, आप ये बताओ दस में दो गिनती होती ना? अरे दो गिनती नहीं, दो अंक होता है, होता है ना, होता है। अरे नेक्स्ट टॉपिक वाले थोड़ा सब्र रखो, हाँ थोड़ा सब्र रखो, अभी तो सब बचा है इसमें। डेमो देख के ही कह रहे हो चलो खत्म, अरे पिक्चर तो बाकी है, देख लो देख लो देख लो, नहीं तो जिसको ज्यादा छटपटी मची है मैं उससे पूछ लेता हूँ कुछ। हम्म तो समझिए, जहां पर दस वर्ड आता है वहां पे दो गिनती लेके बोला जाता है, दो अंक मिला के, ठीक है। जैसे देखिए इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, फिर दस हजार। अगर दस आया तो क्या करेंगे हम, जहां पर दस आया, जैसे देखिए समझते चलिए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, वन पे क्या है हजार, फिर दस हजार। अगर दस जैसे निकला मुंह से वैसे दो गिनती कब्जिया लो। दस हजार का मतलब दोनों गिनती मिला करके तब बोलोगे उतना हजार। कितना हजार? मतलब फिफ्टी वन थाउजेंड, इक्यावन हजार तीन सौ इक्कीस। समझ में आया? आया समझ में? अच्छा एक इसमें और बढ़ा देते हैं, अगला वाला देखिए और फिर मुझे बताइए। चलिए इसको क्या पढ़ेंगे? देखिए समझ लीजिए, अभी सब्र रखिए, थोड़ा सा, थोड़ा सब्र रखिए। संजय लोधी, बहुत अच्छे संजय, वेरी गुड। भाई क्लास लाइक नहीं कर रहे हो आप लोग, क्या चाहिए? अब थाली वाली लेके आऊं, आरती वारती उतारूं, क्या करूं बताओ? लाइक तो करिए ना यार। देखिए आप ही लोग तो हैं, और कौन है? हाँ है तो नहीं, वो कौन सा, तेरे सिवा और नहीं कोई दूजा। मुझे थोड़ा गाना कम आता है, अब सीखूंगा, रात में गाना भी पड़ेगा, नहीं तो आप लोग सोएंगे, पढ़ेंगे कब? देखिए समझिए, यहाँ पर इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। अब कहाँ तक जा रहा है? ये लाख तक जा रहा है, लाख तक जा रहा है ना। फिर से पढ़िए, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख। जो सोच रहे हैं पढ़ कहाँ फिर रहे हैं, ऊपर लिखे हैं, नकल कर लो, अकल लगा के, हाँ ठीक है। तो लाख तक जा रहा है, लेकिन यहाँ एक बात समझिए, दस मुंह से नहीं निकल रहा है ना, सिर्फ लाख निकल रहा है, ओनली लाख। कहाँ पर? वन पर। तो जिस पे लाख निकल रहा है उसको ऐसे कामा लगा लो, यानी एक लाख। कितना हो गया? एक लाख। अब बाकी तो वही सब बचा है ना, हाँ, इक्यावन हजार तीन सौ ग्यारह हो गया ना, समझ रहे हो ना? अभिषेक यादव, कन्हैया लाल, ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत अच्छे, कोशिश तो आप लोग कर रहे हैं ना, ठीक है। चलिए, आ, मुझे लग रहा है थोड़ा ज़्यादा ही मैं टाइम लगा दे रहा हूँ का इसमें। इसी तरह से आप लोग और आगे पढ़ लेंगे। अगर दस लाख होता है तो आप दो गिनती मिला के बोलेंगे, ठीक है। करोड़ होता है तो आप एक गिनती, फिर दस करोड़ मतलब दो गिनती मिला के। तो ये टॉपिक बदल दें क्या आप? मुझे लग रहा है आप लोग बोर हो रहे हैं। हम्म, बोर हो रहे हैं ना, रहने देना, ठीक है जी। बोर हो रहे हैं ना, मुझे एक थी जवाब दे दें, फिर हम बंद करते हैं इसको, अगला टॉपिक चलते हैं। एक सुन लीजिए थोड़ा सा प्यार से, थोड़ा सुन लीजिए, बताइए आ, कितने अंक का होना चाहिए? आ, आठ अंक का कम से कम। हम्म, बताइए इसको क्या पढ़ेंगे, यही बता दीजिए, फिर हम लोग टॉपिक बदल के चलते हैं स्थानीय मान पर। जल्दी बताइए। अरे अब आ ही रहा है, सब्र कर रहे हो इतना देर, थोड़ा और कर लो। चलो बताओ, जल्दी करो, आ, फटाफट फटाफट बताते चलो भाई। नीचे वाला भी बता दीजिए, जल्दी करिए, देर नहीं। ए मिस्टर सरवन, तुम चाहे सोई जाओ, चाहे क्या बोलूं मैं आगे क्लास में नहीं बोल सकता। तुम्हारा जो मन करे वो करो, लेकिन दूसरे को मत डंडा करो। हाँ, तुम्हारा जहां मर्जी वहां जाओ, अगले को ना डिस्टर्ब करो बस।
संजय, बेसिक का जो फ्री क्लास है इस समय सिर्फ रविवार को चलता है, ओनली संडे रात दस बजे, सॉरी नौ बजे, सिर्फ संडे को बस। बाकी बेसिक वेसिक बहुत हो गई है, ओवर हो रही। आ, भाई मन्नू तिवारी ने बताया है तीन करोड़, ये करोड़ की स्पेलिंग गलत है आपकी, सी से होता है, करोड़ लिखा जाता है, सी ए आर ओ आर, ठीक है, सी ए आर ओ आर लिखा जाता है, करोड़ ऐसे नहीं लिखा जाता है, ठीक है। फिलहाल आपने कोशिश किया और हम्म, काफ़ी लोगों ने बताया, मुझे लग रहा है सब जग रहे हैं। का काजल गुप्ता का भी कमेंट आ गया, कुछ लोग तो अभी तक मुंह में दही जमा के बैठे थे, लग रहा निकल गए, अब अब बोलने लगे हैं। सन ऑफ गॉड फादर छवि गुप्ता, तीन करोड़ पच्चीस लाख पैंतीस हज़ार नौ, तीन करोड़ पच्चीस लाख पैंतीस हज़ार नौ, वाह बहुत अच्छे, वेरी गुड। अंजलि सिंह तीन करोड़ पच्चीस लाख पैंतीस हज़ार नौ, यानी ठीक है, लगभग सब जान रहे हैं। तो देखिए अगर आपने इन सबको कर लिया तो मान लीजिए कि हो गया काम इसका खत्म। अब आगे बढ़ते हैं, कोई ज्यादा जरूरी भी नहीं है कि इसमें और देर तक झल्लवाया जाए, हाँ ठीक है, आगे बढ़े, चलिए, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है भाई, ठीक है, ठीक है। तो आप लोग इसको कर लेंगे। अच्छा एक बड़ा ही आसान सा मैं बता दूं आपको, और आप सुन लो प्यार से, हम्म चलिए आ, प्यार से सुनिएगा। अब वो क्या है, इधर देखिए, अगर मैं इसमें सुनना सुनना भर देता हूं, भाई कितने अंक का था ये मालूम नहीं, हम्म, मुझे नहीं पता कितने अंक का था ये, ठीक है फिलहाल तीन है, मैं छः जीरो लगा देता हूँ। मैंने ऐसे लिखा ना, एक बात बताओ तुम यादों में मरते हो या फिर आगे तो मुझे आता ही नहीं, नहीं बोलेंगे, नहीं गड़बड़ाया जाएगा। चलो बताओ इसको क्या पढ़ेंगे बताइए। जैसे अगर मैंने लिखा ऐसे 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 तो इसको पढ़ते हैं दो हजार एक सौ सत्रह, तो भैया इसके पहले पढ़ा चुका हूं, जैसे इसको दो हजार एक सौ सत्रह पढ़ते हैं वैसे इसको दोनों को क्या पढ़ेंगे। तुषार गौतम पढ़ लो बेटा, पढ़ लो, कमेंट देख लूंगा बाबू, अभी थोड़ा सब्र करो। हाँ तो कल की क्लास में यही पढ़ा था ना, मैं सबका कमेंट देखूंगा, थोड़ा सब्र करिए, धैर्य बना के रखिए। ये चीजें पढ़ा था पिछली क्लास में, आज क्या पढ़ेंगे उसके बारे में तो कोई चर्चा ही नहीं किया। आज हमारी जो क्लास होगी वो चैप्टर दूसरा की होगी। चैप्टर पहला कल हो गया था खत्म इसके पहले की क्लास में पांचवी नंबर में। आज का जो टॉपिक है वो क्या है, यहाँ पर ध्यान से देखिए। आज का टॉपिक मुख्य रूप से है गुणा।
गुणा यानी मल्टीपल। आप कहोगे कि ये कौन सा टॉपिक है, लेकिन हम अगर btc 1st semester पढ़ रहे हैं तो हम यार ये बहुत बड़ा टॉपिक है, चैप्टर है, इसमें बहुत बड़ी कहानी है, ठीक है, सब पढ़ना है। गुणा मतलब मल्टीपल। इसमें किसी को कुछ आता है कि नहीं आता हमसे इससे नहीं मतलब है। हम एक एक बात स्टेप बाय स्टेप विस्तार से बताएंगे। जिसको अच्छा लगेगा पढ़ेगा, जिसको ना अच्छा लगेगा जाका रजाई में घुस के सो जाना, ठंडी के टाइम है। हाँ, फिर एग्जाम में जो 5 नंबर मिलेगा ना 25 में, तो अब गर्लफ्रेंड को फोन करके बताना मेरे साथ धोखा हुआ है। हाँ चलो, अरे बॉयफ्रेंड को भी बता देना, काहे हम किसी से कम थोड़ी हैं। चलो और क्या पढ़ेंगे इसमें, समझिए। मैं कमेंट सबका देख रहा हूँ, जो लोग तड़फड़ा रहे हैं सबका देख रहा हूँ मैं। देखो आंसर इसमें कौन दिया सबसे पहले, आ, वो भी सही तरीके से नहीं बताया है। स्नेहा तिवारी ने बताया है, लेकिन ये बिल्कुल सही नहीं है। अंश ने जवाब दिया, ये भी सही नहीं है। इसको डिटेल में लिखते हैं, 31 आप 31 नहीं लिख सकते हैं। अगर आप शब्दों में लिख रहे हैं तो उसको 31 ही लिखेंगे, 31 लिखेंगे। 31 लिख दिए तब क्या हुआ? ये तो आप आंसर आंसर बता दिए, गलत है, ये धोखा है सीधा सीधा, ऐसा नहीं होगा। सबका गलत है, जैसे बता रहे हो वैसे गलत। ऐसे ऐसे लिख रहे हैं ये लोग, ऐसे ऐसे लिख रहे हैं 31 करोड़। भाई ये कौन सा बात है, इसको का चच्चा लिखेंगे, कौन लिखेगा इसको? इसको ऐसे लिखिए ना, मुझे भी लिखना आता है कि नहीं पता नहीं, ऐसे लिखते हैं ना 31 या 31, क्या लिखते हैं भाई, 31 करोड़ ना, इंग्लिश में आता भाई, हिंदी में मुझे भी बहुत कम आता है। 31 करोड़ आप लिखोगे, लेकिन ये 31 आप अंक में नहीं लिख सकते, इसको भी आपको शब्दों में ही लिखना है, ठीक है। ऐसे देखिए डिटेल में 31 करोड़, ये स्पेलिंग रहेगी करोड़ की, याद रखना। कुछ लोग करोड़ को ऐसे लिखते हैं, ये करोड़ वाला करोड़ नहीं लिखना है, करोड़ होता है, ठीक है, समझ रहे ना आप लोग। तो बस थोड़ा सब्र बना के रखिए, अभी आगे बात करते हैं, ठीक है। इतना लंबा कैसे टाइप करें, बोल करके, कहते नहीं बोलने से सब होगा। एड देखो ना गूगल पे, बोलने से सब होगा। जैसे मैं बोल के दिखाऊं, आप लोग देखिए, इसका जवाब दीजिए, मैं बोल के दिखाता हूं। सभी प्यारे प्यारे जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं, क्लास को लाइक जरूर करें। देखिए मैंने बोला, नीचे देखिए कमेंट में गया होगा, देखो गया ना, मैंने बोला और वो लिखा। कहते ना बोलने से सब होगा, बोलो, गूगल से बोलो, और देखो लिख गया ना।
तो चलिए ठीक है, मैंने बोला और देखिए टाइप भी हो गया। बस इसके लिए थोड़ी सी सेटिंग करनी पड़ती हिंदी में, मोबाइल में, कीपैड में, तो हिंदी में लिखता है। ठीक है, हो गया। तो हाँ, गुणा के बारे में बात करते हैं। ये टॉपिक छोड़िए, पुराना है। ये बताइए गुणा किसे कहते हैं? गुणा किसे कहते हैं बताइए, गुणा किसे कहते हैं? भाई इतना ही नहीं, हमारे यहाँ टाइपिंग मास्टर बोल बोल के पूरी पीडीएफ बना देते हैं। हाँ, हमारी गर्लफ्रेंड बात करने में बोल बोल के पूरी जीवन की कहानी सुना देती है, और आप लोग दो लाइन नहीं लिख पा रहे हो बोल के। हाँ, ऐसा कैसे होगा भाई? हम्म, बोल के दो लाइन नहीं लिख पा रहे हो आप लोग। बोलोगे तो पूरा लिख जाता है, लेकिन हाँ साफ साफ बोलना है। मुंह में अगर पान वान खाया हो तो निकाल दीजिए, क्योंकि साफ आवाज नहीं निकलेगी तो लिखेगा नहीं वो। हाँ, मल्टीपल तो होता है, ठीक है। गुणा की परिभाषा क्या होती है? What is the definition of multiple? क्या आपने सोचा कभी? नहीं सोचा तो मैं आपको आज सोचने का मौका दे रहा हूं, सोचिए सोचिए। हम्म, इसकी परिभाषा क्या होती है? वैसे पूछा जाए या ना पूछा जाए कुछ पता नहीं है, लेकिन मुझे बताना फर्ज है इसलिए मैं बता दूंगा। तो आप बने रहिए हमारे साथ, बताते हैं। देखिए, अगर कोई भी संख्या हम जोड़ रहे हैं, जैसे मान लेते हैं उदाहरण के लिए, अगर हम दो दो को तीन बार जोड़ें तो कितना आएगा बताइए? अगर हम दो दो को तीन बार जोड़ें तो कितना आएगा? क्या आपको पता है? हम्म, देखिए नहीं पता है तो देखिए पता होगा अभी, आइए हमारे साथ। अगर मैंने ऐसे जोड़ा, ऐसे जोड़ा, आप सबको पता है दो दो चार दो छह, भाई बन्नी बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए आगे कहानी बढ़ाते हैं, समझते जाइए। ये छह हो गया। अगर हम इसको दो गुणा तीन लिखें तब भी तो छह होगा, लेकिन हम ऐसा क्यों लिख रहे हैं? एक्चुअली में यहाँ क्या है, दो दो तीन बार जोड़ा गया। कितना बार जोड़ा गया है? तीन बार जोड़ा गया है। तो किसको जोड़ा गया? टू को। कितने टाइम जोड़ा गया? थ्री टाइम। तो भैया टू को जोड़ा गया इसलिए मैंने टू लिखा, थ्री टाइम जोड़ा गया था इसलिए मैंने थ्री लिखा, उतने आया, आया ना। एक और देखिए फिर हम बात करेंगे आपसे। ये देखिए छः धन छः धन छः कितना आएगा? ट्वेंटी फोर आएगा। बोलिए हाँ या नहीं, बोलिए हाँ या नहीं। हम्म, बहुत ध्यान से देखेंगे, क्लास को पूरा एंड तक देखेंगे तो पूरी गारंटी है कि सारी मैथ यूट्यूब पे हम फ्री पढ़ाते हैं। डीएलएड की आपकी ये बैच ना, जिसकी कसम तुम चाहो उसकी कसम खिला लो, पूरा कंप्लीट करेंगे हंड्रेड परसेंट। लेकिन हाँ, सप्ताह में तीन दिन चलती है, मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे। उसके लिए शर्त है, वो शर्त ये है कि आप लोग क्लास को बिना लाइक करे नहीं जाओगे और दोस्तों में शेयर भी करोगे। ये दो काम आपको करना, बाकी सब हम करेंगे। ठीक। शिल्पा केसरवानी जी बहुत अच्छे, ठीक है। चलिए तो भैया इनको फोर टाइम जोड़ा गया, one two three four. Four time का मतलब ये कोई इंग्लिश मीडियम नहीं हो गया, फोर टाइम का मतलब चार बार जोड़ा गया है। यहाँ लोग इंग्लिश में गाली भी देते हैं गांव वाले, लेकिन उनको इंग्लिश में कोई संख्या का नाम बोल दो तो नहीं समझ पाते हैं, नहीं, लेकिन गाली हिंदी में को नहीं देंगे, सब इंग्लिश में देंगे। देखिए समझिए यहाँ पे, तो ये कितनी बार जोड़ा गया इनको, चार बार ना, तो ये भी कितना हो गया चौबीस। यानी कहने का ये तात्पर्य है यहाँ पर कि किसी भी नंबर को गुणा की परिभाषा क्या बनेगी, what is the definition of multiple, क्या बनेगी जरा सोचिए और बताइए। हम्म क्या बनेगी जरा सोच के बताइए भाई। ऐसे भी तो कह सकते हो ना, जब किसी संख्या अथवा अंक को, जब किसी संख्या अथवा अंक को उसी संख्या अथवा अंक में एक ही, सॉरी एक नहीं, दो या दो से अधिक बार जोड़ा जाए तो उसी को गुणा कहते हैं। मतलब ये समझ लो कि जो पुरनकी वाली मोबाइल थी ना, ये ये छोटकी वाली, ए रुक जाए जरा, ये थी ना, इसका अपडेट फॉर्म क्या आ गया, इसका जो अपडेट हो गया ना तो ये सब आ गया, ये ये इसका अपडेट होकर के ये आ गया, ये है ना, किसका, इसी का, इसी का अपडेट होकर के ये आ गया। हम लोग के बात करने के जमाना में ये मोबाइल रहती थी, जब हम लोग बुढ़ाए नहीं थे तब। हाँ? तो मतलब समझ रहे हो कहने का मतलब क्या है, मैंने इसको सबको क्यों दिखाया, इसको इसलिए दिखाया कि जो जोड़ है ना, उसी जोड़ का अपडेटेड फॉर्म गुणा है, मतलब न्यू वर्जन एक प्रकार से। यानी जब गणित का विकास हुआ तो लोगों को जोड़ने में देर लगती थी, तो गुणा आ गया, गुणा में आसानी हो जाती है। देर काहे लगती थी, जरा थोड़ा सा इधर ध्यान देना तो मैं बताता हूं, ध्यान दीजिए, समझिए, बहुत ही डिटेल में समझना है। यहाँ कोई किसी को लगी नहीं है कि जल्दी भागो, जल्दी भागना नहीं है, प्यार से पढ़ना है, हाँ? टाइम चार्ज इतना लग जाए, रात अपनी है। चलिए आगे देखते हैं क्या बताने वाले हैं। ये तो छोटा छोटा था, आप चाहे इसको जोड़ लो चाहे इनको गुणा कर लो, बात तो वही हो रही है, आपके लिए दोनों आसान है। हाँ दोनों आसान है ना। लेकिन भैया ये मुसीबत नीचे वाला देखना जरा दिल लगा के, अगर ऐसे कहीं आ जाए तो इनको तो आसान नहीं है फिर करना, नहीं इनको तो आसान नहीं है। देखिए जैसे पैंतीस पैंतीस पैंतीस, हाँ समझते जाना, चलो भैया समझो, अब बताओ इनको जोड़ो। अब कोई इनको जोड़ के बताए जल्दी से तो हम समझें। सरवन गोस्वामी, कपिल कुमार, अनिल वर्मा, स्नेहा, मनीष और अंश, प्रीति, खुशबू कुमारी। देखिए जो लोग सिर्फ नाम के चक्कर में आते हैं ना, हम नाम नहीं बोलते हैं। अगर क्लास में देखेंगे रुकेंगे तो नाम तो वैसे भी आ जाता है, और वैसे भी इंसान जो अच्छा काम करता है उसका नाम तो होता ही है ना। तो अच्छा काम करिए, नाम के चक्कर में ना पड़िए। चलिए ठीक है, बहुत अच्छे। तो इनको जोड़ना आसान नहीं है, इनको जोड़ेंगे तो हाँ जुड़ तो जाएगा, लेकिन आसान नहीं है। जैसे इसमें जोड़ लिया छह छह बारह छह अठारह छह चौबीस, वैसे इनको जोड़ना आसान नहीं है। तो इनके लिए गुणा करना आसान हो जाता है। बताओ सही बोल रहे हैं कि नहीं भैया? देखो ये कितने बार है, ये छह बार है ना, तो इनको जोड़ना आसान नहीं है। लेकिन अगर पैंतीस का छह से ऐसे गुणा करने को कह दिया जाए तो ये तो एकदम हलवा है, है ना आसान, है ना आसान? बोलो हाँ। तो इनको क्या करेंगे, मल्टीपल कर लेंगे। सिक्स फाइव जा थर्टी का जीरो थ्री आया, और सिक्स थ्री जा एटीन, एटीन और थ्री ट्वेंटी वन हो गया टू हंड्रेड टेन। कुछ लोग कहेंगे ये तो अंग्रेजी मुँह के लगन। अरे भैया छह पंचे तीस का जीरो हासिल तीन, छतरी का अठारह तीन इक्कीस होएगा दो सौ दस। आवाज समझ में ना? चलो तो कुछ समझ में आया हम क्या कर रहे हैं? ये हम पढ़ रहे हैं डीएलएड यानी बीटीसी का प्रथम सेमेस्टर का मैथ्स पढ़ रहे हैं, लेकिन ये ब्रह्मा जी कह के नहीं गए केवल बीटीसी के लिए है, ये सबके लिए है। लेकिन हाँ स्पेशल रूप से टारगेट बैच डीएलएड वालों का है। जो मैथ सीखना चाहता है, जिसको मैथ सीखने के दिल में इच्छा है, ये सबके लिए, कोई भी सीख सकता है इसे, सबके लिए यही रहेगा। गुणा करने में ऐसा नहीं कि एसएससी वालों में दो सौ अस्सी आएगा, एसएससी वाले गुणा करेंगे छत्तीस का पैंतीस में, इसका जो भी मैंने किया ना छः का पाँच में, जितना आया उतना ही आएगा, सबके लिए है, ठीक है। सतीश राय, सरवन, ठीक है भाई, आ, पूनम पांडे, आ, प्रीति और प्रीतम सिंह। बात समझ में आई ना? तो यहां से अभी हम क्या कर रहे हैं इतना देर से, हम ये देख रहे हैं कि गुणा क्या है। हम पढ़ रहे हैं अभी तक व्हाट इज मल्टीपल. मल्टीपल के बारे में समझा ना कि जब किसी संख्या को दो या दो से अधिक बार जोड़ा जाता है तो वही गुणा कहलाती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। स्नेहा जी बिल्कुल टेट वालों के लिए भी है ये, कोई भी कुछ भी कर रहा है सबके लिए। तो इसमें इतना ही नहीं है, अभी इसमें और भी ढेर सारी कहानी है और हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ाएंगे, इसलिए आपसे एक ही प्रार्थना होगी कि क्लास को पूरा देखिएगा, अपने लिए नहीं तो हमारे लिए देखिएगा, लेकिन देखिएगा जरूर। हम्म हमारे लिए क्या देखोगे, शादी होगी तो निमंत्रण तक तो दोगे नहीं, हाँ चुप्पे से कर लेते हो। और आगे क्या कहें, छोड़ो जाने दो। चलो देखो इधर आओ, देखो स्टेटस में देखा था मैंने कुछ लोगों का, अभी इसी में जुड़े हैं। हाँ तो क्या बात करने वाले थे अब हम, मल्टीपल की परिभाषा हो गई। अब हमें इसमें कुछ और भी करना है। वो क्या करना है? <clears throat> वो क्या करना है, इसमें कई कंडीशन होती गुणा में। पहला लिखिए, अभी तक तो आपने एक एक अंक वाला लगभग जो भी देखा, दो अंकों की संख्याओं में, हाँ दो अंकों की संख्याओं में एक अंक की संख्या का गुणा, ठीक है। इस पे हम ज्यादा डिटेल में नहीं लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे दो अंक अंकों का एक अंक से गुणा। देखिए इसमें स्टेप बाय स्टेप बहुत कुछ बताना है, ध्यान से देखिएगा, डिटेल में पढ़ाना है ना, तो भाई जल्दी नहीं होता, जल्दी का काम शैतान का होता है। और कहते हैं ना, ट्रक के पीछे लिखे पढ़े हो कभी कभी, जिनको जल्दी थी वो चले गए, तो जिनको जल्दी है वो यहाँ से भी चला जाए, समझ रहे हो। पढ़ना है तो बहुत ही डिटेल से पढ़ना है, जितना पढ़ना है मजबूत से पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है, जितना पढ़ना मजबूत से पढ़ना है, और ऐसा नहीं कि छोड़ देना, सिलेबस भी पूरा करना है, ठीक है। चलो आगे, तो <clears throat> दो अंक जैसे मान लो भैया हो गया ये थर्टी फोर, और एक अंक से गुणा का मतलब ये हो गया, मुझे तो लगता है इसको हर कोई कर लेगा, कहो अंकल आंटी लोग कर लोगे ना भैया? हम्म, अरे ऐसे बोल रहा हूँ मजाक में, गरियाना नहीं। चलो अगला देखिए आगे, आ, ये दो अंक का एक अंक से गुणा ना। अगला देखिए, दो अंकों का दो अंकों से गुणा, हाँ ये तो हेडिंग ऐसे लिखवा दे रहा हूँ टेम्पोररी, बाकी कोई ज्यादा मतलब नहीं है, ठीक है, हेडिंग ऐसे डलवा दे रहा हूँ। चलो देखो आगे, समझते जाइए, ठीक है। तो 22 इसका 12, लेकिन ये गड़बड़ है। अनिल वर्मा बोल रहे हैं कि भाई पढ़ाते जाइएगा, मैं कोचिंग पढ़ रही थी पर मुझे समझ नहीं आया, मैंने कोचिंग छोड़ दी है, आप प्लीज क्लास चलाते रहिएगा। बिल्कुल चलाते रहेंगे, लेकिन आपका नाम अनिल वर्मा है और आप बोल रहे हैं कि हम पढ़ रही थी, तो ये क्या बात है भाई, मुझे कुछ डाउट लग रहा है इसमें। ठीक ऐसे आया फिर, ये समझते जाइए, अभी मैं बताऊंगा कहानी आगे। आप लोग मुझे आंसर दीजिएगा अगर थोड़ा बहुत बुझा रहा है आपको तो। हे भैया एक बात सुन ला, वीडियो कॉल ना किया करो यार। वीडियो कॉल में ना आजकल लोग बहुत ब्लैकमेल कर रहे हैं लोगों को, मुझे इसी बात का डर है। और ये रात के भी वीडियो कॉल कर देते हैं, अब पता नहीं क्या दिखाने लगे जैसे हम उठाएं, हमें तो इसी बात का डर है। हाँ, इसलिए हम फ़ोन उठाते नहीं। अभी मैंने कई लोगों का सुना, कई लोगों का देखा। हम्म, चलिए जवाब दीजिए इनको सबको, इनको मैं साइलेंट कर देता हूँ। बड़ी मुसीबत तो ये है, कॉल वीडियो की प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि दिखाने क्या लगे, उससे प्रॉब्लम है। चलो देखो इधर साइड में ये हो गया ना। तो हम क्या कर रहे हैं कि गुणा कई स्टेप में होता है, जैसे एक अंक की संख्या का दो अंक से गुणा, दो अंक को दो अंक से गुणा, तीन अंक की संख्या को दो अंक की संख्या से गुणा, पांच अंक की संख्या को चार अंक की संख्या से गुणा। जैसे जैसे बड़ा होता जाता वैसे कहानी बढ़ती जाती है। तो हम पढ़ रहे हैं मल्टीपल, और मल्टीपल पूरा डिटेल में। तो भैया इनको मल्टीपल करना आसान है, आसान है ना। सात बता देता हूं विस्तार से। देखिए सात है, यहाँ पे चार है, यहाँ पे तीन है। तो भाई पहले सात का पहाड़ा हम चार बार पढ़ेंगे। अब पहाड़ा पढ़ना आप सबको आता है, सात का पहाड़ा ऐसे होता है, पहाड़ा जिसको नहीं आता याद कर लेगा। सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, सात छंग बयालीस, सात सता उनचास, सात अठे छप्पन, सात नवाई तिरसठ, सात दामा सत्तर। पहले हमें पहाड़ा नहीं याद होता था, पता नहीं गलत लिखा हूँ, सही सही है ना, सही है। तो हम क्या करते थे, दो दो मिला मिला के पढ़ते थे, ठीक है, दो दो मिला मिला के पढ़ते थे, ठीक है, ओके। आगे चलें, हम्म, ओके डन, चलो आगे, ठीक है ठीक है, ओके डन। तो हम बात क्या कर रहे हैं समझिए, मल्टीपल बता रहे हैं ना, तो सेवन का टेबल फोर टाइम पढ़ना है। ये पहाड़ा मैं हर बार नहीं लिखूंगा, सिर्फ एक ही बार लिख रहा हूं, बाकी पहाड़ा याद करो, आपकी भी कुछ जिम्मेदारी है, हमारी नहीं है। हाँ चलिए, सेवन का टेबल चार बार पढ़ना है, एक दो तीन चार, चार बार का मतलब अट्ठाईस। बताओ चार बार आया ना, एक बार पढ़ोगे तो सात एक कम सात, सात दूना चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस मतलब ही ट्वेंटी एट। तो भैया सात का गुणा चार में करने पर अट्ठाईस आता है, अट्ठाईस में दो ही गिनती है, हाँ, एक मेल एक फीमेल, याद रहेगा ना? देखो समझो, ये क्या हो गया, ये पति हो गई, ये पत्नी हो गई, क्योंकि पत्नी आगे रहती है आजकल के जमाने में, पति पीछे पीछे चलते हैं, समझो। तो इसमें क्या करेंगे भाई, जो लास्ट वाला है ना उनको ला के यहाँ लिख देंगे। तो सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ हासिल कितना आया, दो, जो यहाँ पे बचा है। हम्म, अब सात का पहाड़ा अगले में पढ़ेंगे, सात त्रिक इक्कीस, और यहाँ पे दो बचा था तो इक्कीस में दो जोड़ लेंगे, तेईस, यानी दो सौ अड़तीस। समझ में आया ना? आया ना? Bunny F F sir DElEd का पूरा वीडियो कहाँ मिलेगा? बन्नी जी एक तो मैं पढ़ा ही रहा हूँ, अब पूरा एक के दिन में तो पढ़ा नहीं दूंगा। आप complete course PVR study app से भी ले सकते हैं, ठीक है। कंप्लीट कोर्स आप PVR study एप्लीकेशन से भी ले सकते हैं, ठीक है। अशोक राज, ठीक है। तो ये समझ गए, इन दोनों का जवाब आप खुद से देंगे, जल्दी करिए, बताइए। इन दोनों का मल्टीपल खुद से करेंगे, बच्चे हैं नहीं आप लोग, बच्चे वाले भी हैं कुछ इसमें, हाँ। तो भाई ये बड़े हैं आप लोग, सीनियर हैं हमसे, तो थोड़ा तो मेहनत करिए ना, कुछ करिए, थोड़ा बहुत हाथ पैर चलाइए, बाकी तो हम हैं ही। हम्म हम्म आ, मनीष पांडे, प्रीति एम के प्रजापति, ठीक है प्रीति बहुत अच्छे, वेरी गुड वेरी गुड, ठीक है। आगे बढ़िए। दो अंकों की संख्याओं का दो अंकों से गुणा करना, इसमें देखिए दो तरीका होता है, मैं दोनों तरीका बताऊंगा। देखो भाई, पहला तरीका ये है कि आपको टेबल याद होना चाहिए, लेकिन मुसीबत ये है कि दो अंक की संख्या चलती है 99 तक, अट्ठावन लिखा है वो भी दो अंक का होता है, पंद्रह लिखा है वो भी दो अंक का होता है। अब पहाड़ा वहाड़ा तो हम लोग को याद रहता नहीं इतना, छोटा सा खोपड़ी है उसमें लड़ाई झगड़ा रखें कि पहाड़ा रखें, हाँ तो पहाड़ा नहीं याद होता तो क्या करते हैं, उसका एक तरीका होता है, वो मैं बता रहा हूँ, पहले इधर देखिए, समझिए। पंद्रह दूना तीस, हासिल कितना आया भाई तीस ऐसे लिखते हैं ना, तो इसमें का जो जीरो है उसको यहाँ लिखा, ये हासिल हो गया। अब पंद्रह दूना फिर से तीस, और तीस और ये हासिल बचा था तो तीस तीन तैंतीस, ये हो गया तीन सौ तैंतीस, ठीक है। मोंटी गेमिंग बहुत अच्छे हो तुम, बहुत सुंदर हो, चलो इसी तरह से इसको भी कर लेंगे। लेकिन अब सोचिए कि हो सकता है इसमें तो मुझे पंद्रह का पहाड़ा याद था, इसमें नहीं याद है, तब क्या करेंगे? वही तो मैं बताने वाला था, वही तो आप सुनने वाले हो।
साहना परवीन, ठीक है, बिल्कुल कोशिश करते रहिए, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कुछ किए बिना यूं ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इसको मैं बताऊंगा, इसके पहले एक छोटी सी बात बताऊं? नहीं, बाद में, बात बताने से आदत खराब हो जाती। देखो इधर दूसरा तरीका, इसमें एक एक नंबर पकड़ेंगे, उनका मल्टीपल करेंगे, यानी फोर एट फोर्टी एट है ना, ट्वेंटी थ्री से मल्टीपल है ना, तो क्या करेंगे, ये फोर्टी एट को हम पहले थ्री से मल्टीपल करेंगे एक जगह, और एक जगह क्या करेंगे, फोर्टी एट को टू से मल्टीपल करेंगे, दोनों को अलग अलग कर देंगे, हाँ जुदा कर देंगे एक में से। चलो अब बताओ, अब तो पहाड़ा आता ना सबको, हाँ आता है ना, ठीक है। देखिए अब इनका गुणा करेंगे तो तीन अठे चौबीस, हासिल दो, तीन चौक बारह, दो चौदह, इनका भी कर लो, दो अठे सोलह, हासिल एक, दो चौक आठ एक नौ। समझते जाइएगा। जब मैंने तीन का मल्टीपल किया भाई साहब, तो यहां पर आया 144, बोलो आया था ना, यहाँ पे आया था ना, तो मैंने लिख दिया। अब जब मैंने दो का किया तो कितना आया, 96 आया, कितना आया, 96 आया। तो एक काम करते हैं, यहाँ जो नंबर आया रहता है इसके लास्ट वाले डिजिट के नीचे ऐसे क्राफ लगा देते हैं, उसके नीचे कुछ नहीं लिखते, याद रखना, उसके नीचे कुछ नहीं लिखते हैं, ठीक है। जो मोबाइल में गुणा कर करके तीर मार ले रहे हैं ना, बाबू भैया राजा क्या कहें तुम्हें, पेपर में ऐसे नहीं कर पाओगे, पेपर में सिस्टम से ही करना पड़ेगा, केवल उत्तर बताने से काम नहीं चलता। ये आपका टीटी का परीक्षा नहीं है कि टेट दे रहे हो केवल उत्तर से काम है। आप बीटीसी अगर कर रहे हो ना तो आपको डिटेल में लिखना पड़ेगा, आप केवल आंसर दे के काम नहीं चलेगा। 25 नंबर ऐसे मुफ्त में नहीं मिलता है। चलो तो 96 आया था ना, तो यहाँ पे 6 यहाँ पे 9 ऐसे रहेगा। इसमें प्रॉब्लम यह है कि केवल दो ही अंक था, अगर ये तीन अंक होता तो एक इधर आगे बढ़ जाता। हाँ समझ रहे हो ना, जैसे होता नहीं ऑटो में बैठते हैं, दो लोग की सीट होती, चार लोग को बैठाते हैं, इधर से मोटा तगड़ा बैठ जाता है, अगला पीछे गिर जाता है, वैसे ही। हम्म ठीक, तो इनको जोड़ लेते हैं लास्ट में, क्या करते हैं, इनको जोड़ लेते हैं। तो चार, इसके नीचे कुछ नहीं है, क्रॉस है तो फोर ही रहेगा। ये छः चार दस हासिल एक, भाई छः चार दस का जीरो हासिल एक, नौ एक दस और हासिल एक ग्यारह। समझ में आना सभी को? सहाना परवीन बहुत अच्छे, चुलबुले अंश, बंटी बंकी, मनीष पांडे, सरवन गोस्वामी, और भी कौन होएगा? जुड़े ढेर सारे हैं, कुछ लोग मुंह में दही जमा के बैठे हैं, चुपचाप बोल नहीं रहे, ऐसे शर्मा रहे हैं कि जैसे लग रहा है दुल्हे क्या बोलते हैं, गौने दुल्हन, बोल नहीं रहे, चुप पे बैठे हैं, देख रहे हैं चुपचाप। हो सकता है पढ़ने वाले हो, कुछ नहीं बोल रहे हैं, ठीक है।
पढ़ लीजिए, ठीक है, मत बोलिए, पढ़ लीजिए, चलिए तब भी ठीक है। हाँ तो आगे बढ़े। हाँ तो ये हो गया भाई, ये एक तरीका था। हाँ लेकिन ये तरीका हर जगह नहीं लगने वाला है, लगेगा थोड़ा अलग रहेगा क्योंकि इसमें दो ही अंक था। ये क्या होगा, एक अंक और आगे निकल जाएगा। चलो इसको बता देते हैं फिर क्लियर हो जाए, इसको भी करवा देते हैं फिर क्लियर हो जाएगा। हम्म देखिए अब क्या करेंगे, इसका भी मल्टीपल करेंगे, पांच चौक बीस, हासिल कितना आया भाई? देखो फाइव फोर जा ट्वेंटी होता है, ट्वेंटी ऐसे लिखते हैं तो ट्वेंटी का जो जीरो है वो यहाँ लिखते हैं। हम्म और जो दो है ना वो हासिल हो गया। फिर वैसे ही आगे करेंगे, पांच तिहाई पंद्रह और दो हासिल सत्रह, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, लास्ट वाले अंक के नीचे क्राफ्ट लगा देंगे और फिर आठ का मल्टीपल करेंगे, आठ चौक बत्तीस का दो हासिल आया तीन, भाई आठ चौक बत्तीस ऐसे लिखते हैं ना, तो बत्तीस का जो दो है यहाँ लिख देंगे, जो तीन है वो हासिल बच जाता है। अब आठ त्रिक चौबीस, चौबीस तीन होता सत्ताईस, तो सत्ताईस ऐसे लिखेंगे। यही मैं बताना चाहता था, मैं यही बताना चाहता था कि इसका जो नंबर इधर साइड एक टू है ना, इधर निकल जाएगा, इसके ऊपर कोई नहीं रहेगा, तो इसके ऊपर कोई नहीं रहेगा तो शून्य लगा देते हैं। समझ गए ना आप, समझ गए ना भैया, समझ गए ना? जब तक सिलेबस खत्म नहीं होगा तीस से पैंतालीस दिन चलेगी, तीस से पैंतालीस दिन चलेगी। तो ये जुड़ जाएगा, जीरो इसके नीचे कुछ नहीं तो जीरो ही रहेगा। सेवन में टू ऐड करेंगे नाइन हो जाएगा, सेवन वन एट हो जाएगा, टू में जीरो ऐड करेंगे तो टू हो जाएगा। इस तरह से टू एट नाइन जीरो। समझ में आया ना सभी को? ये होता है मल्टीपल करने का दूसरा का तरीका। एक पहल का तरीका ये था। अगर सभी को समझ में आया तो क्लास को लाइक जरूर करिए, पक्का है लाइक करिए, तुरंत लाइक करिए भाई। हम्म ऐसे मजा नहीं आती है। देखिए आप लोग लाइक नहीं करते हो ना, अंदर से आत्मा को बड़ी तकलीफ होती है कि ये जो कर रहे हो अच्छा नहीं है। हम मानते हैं रात में आप दस ग्यारह बजे सो जाते हो, नहीं देख पाते हो भाई, सभी लोग के घर में जिम्मेदारियां हैं। हाँ रात में भी बहुत सारी जिम्मेदारियां होती लोगों की, आप लोग निभा रहे हैं, नहीं पढ़ पा रहे हैं, हम समझ रहे हैं, लेकिन फिर भी दिन में तो पढ़िए। क्लास तो यूट्यूब पे रहती है, कहीं हटती तो है नहीं, पढ़िए लेकिन लाइक तो करिए। हम्म ठीक है। मन्नू तिवारी, तिवारी जी, अच्छा ठीक है, हो गया। कुछ लोग तो इतने समझदार हैं कि मैंने थोड़ा बताया वो पूरा समझ गए। बस ऐसे ही लोगों को तो मैं खोज रहा था, एक्सपर्ट लोगों को। चलिए ठीक है, अब जिम्मेदारियां का मतलब ये पता नहीं क्या क्या समझ रहे हैं।
ठीक है, होती है ना, कहते हैं कि उड़ा देती हैं आंखों की नींदें घर की जिम्मेदारियां भी, क्योंकि रात भर जागने वाला हर शख्स सिर्फ आशिक नहीं होता। हम्म, चले आगे, हो गया ये। तो अब इतने में ही ये कहानी खत्म नहीं हुई, अभी तो ये कहानी शुरू हुई है, अभी खत्म नहीं है, अभी शुरू है। आगे देखिए यहाँ पर अब क्या करना है, देखिए समझिए, थोड़ा इसे और पोंछने दीजिए। ये कोई गेस कर सकता है रुमाल कहाँ मिली होगी? हाँ, सोच के बताइए, हम देखते हैं आप लोग कितना अच्छा सोचते हैं। हाँ, तो अब क्या करेंगे, अब तक हमने देखा दो अंक की संख्याओं का दो अंक की संख्या से गुणा करना। हम्म, ठीक है। अब देखेंगे तीन अंक की संख्याओं को दो अंक की संख्याओं से गुणा करना। हम्म <laughs> कितनी अच्छी सोच वाले लोग हैं। ठीक है, ठीक है, आप लोग अच्छा सोच रहे हो। चलिए ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल मन्नू जी का बात सही है, फ्री में मिली है, लेकिन अब मिली कहाँ है? अब रुमाल थोड़ी खरीदने जाएंगे मिटाने के लिए, इतने भी बुरे दिन नहीं आए। चलिए, तो ये आप लोग कर ही लेंगे, वैसे होगा, इसमें थोड़ा और बढ़ता जाएगा, आप कितना भी बढ़ जाए कर लेंगे ना, लेकिन मैं थोड़ा एक बड़का सा बताऊंगा, एक एक बताऊंगा बड़का सा, सुनिए इधर साइड में कर लेंगे ना सभी। देखिए ये बीटीसी के सेमेस्टर में है, सिलेबस में है, इसलिए पढ़ा रहा हूं। अध्याय दो में गुणा ही है, क्योंकि बीटीसी वाले वो होते हैं ना जो इंटरमीडिएट में बायोलॉजी पढ़ के आए हैं, हाँ इतिहास भूगोल पढ़ के आए हैं, किसमें, हम्म बारहवीं बारहवीं में करके आए हैं कक्षा बारह में, या मान लीजिए बीए वगैरह करें अगर, हम्म तो बीए करे हैं तो उसमें भी वो गणित वणित तो पढ़े नहीं है, तो उनको आता तो है नहीं गणित में कुछ जोड़ घटाना गुणा भाग, हम्म सिवाय मम्मी का पैसा चुरा के हिसाब बना के रखना, उसके अलावा और तो कुछ आता नहीं है। तो उनको क्या करना जाता है ना, शुरू से सिखाया जाता है, इसमें इनका सिलेबस ही ऐसे बनाया गया है, ठीक है।
ओके चलिए ठीक है, तो हाँ इसे आप लोग कर लेंगे। एक मैं और बड़ा सा बता देता हूं, जैसे कहीं भी कितना भी बड़ा सा आ जाए, मान लेते हैं ऐसे ऐसे अगर आ गया तो इनका मल्टीपल कैसे करते हैं एक मैं करवा देता हूं, उसके बाद आप लोग ऐसे कर लेना, ठीक है। हाँ कक्षा दस का सुबह आठ बजे चलता बेटा, ठीक है बाबू। कक्षा दस वाले जाएं सो जाएं, ये बच्चों की क्लास नहीं है, ये बड़े लोगों की क्लास है, क्योंकि यहाँ की बातें बच्चों के लिए खतरनाक हो सकती हैं <clears throat> इसलिए आप लोग इसमें से जाके सो जाएं चुपचाप, सुबह आठ बजे चलेगा, ठीक है। तो इनको बता देता हूं, इसमें भी वैसे ही करेंगे, एक एक अंक का गुणा करेंगे, नीचे ऐसे क्रॉस करते जाएंगे, क्रॉस करते जाएंगे, लास्ट में जोड़ देंगे, ठीक है। समझिए, तो वन का मल्टीपल करेंगे, वन का फोर में तो फोर ही होगा, वन का फाइव में फाइव ही होगा, वन का टू में टू होगा, वन का थ्री में थ्री होगा, वन का फाइव में फाइव होगा। ये मैंने वन का मल्टीपल पूरे में कर दिया सब में, क्लियर। अब टू का करिए, टू का फोर में करेंगे तो भाई हिंदी में बोलता हूं, नहीं तो कुछ लोग कंफ्यूज मारेंगे। हाँ, दो का चार में करेंगे, दो चौक आठ। लेकिन एक बात याद रहे, यहाँ पर लास्ट वाले अंक के नीचे एक गुड़ा लगाना मत भूलना, क्रॉस। गुड़ा का मतलब एक मल्टीपल का चिन्ह नहीं है, ये क्राफ्ट लग रहा है कि इसके नीचे आपको और कुछ नहीं लिखना है, ठीक है। मतलब ये जगह छोड़ देनी है, इसको बुक करना है, ये विधायक जी की जगह है। तो दो चौक आठ, जो आठ आएगा वो यहाँ लिखेंगे। अब दो पंचे दस, दस का जीरो हासिल आया एक। याद रखना दो चौक आठ इसमें कोई हासिल नहीं आया था। हम्म, दो पंचे दस का जीरो हासिल आया एक, दो दूना चार और हासिल एक हो गया पांच, और दो तिहाई छः, और दो पंचे दस। भाई ज्यादा होगा क्या लग रहा है ये, क्यों? तिरपन दो सौ चौवन था, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दो अंक बढ़ जा रहा है ना। हम्म, फिर से देख लेते हैं, दो चौक आठ, दो पंचे दस का जीरो हासिल एक, दो दूना चार एक पाँच, दो तिहाई छः, दो पंचे दस, ठीक है कोई दिक्कत नहीं। हमने वन का मल्टीपल कर लिया, टू का कर लिया, ऐसे ही सब्र बना के रखेंगे, फिर थ्री का करेंगे, फिर फोर का करेंगे। चलो जल्दी जल्दी कर देते हैं, नहीं आप लोग बोर हो जाएंगे। हम्म, थ्री का कर लेंगे तो तीन चौक बारह, इसके नीचे क्राफ्ट लगा देंगे, याद रखना लास्ट में हर एक गिनती के नीचे क्राफ्ट लगाते जाएंगे। यही तो मेन मैं बताना चाहता था, यही बताना चाहता था। तीन चौक बारह का दो हासिल आया एक, तीन पचे पंद्रह, एक सोलह छह हासिल एक, तीन दूना छह, एक सात, तीन त्रिक का नौ और तीन पचे पंद्रह।
क्लियर? देखिए ये इधर को ऐसे बढ़ता चला जा रहा है, होता ना जैसे गांव में फलानी मोहार फलाने पिछवाड़े हो जाए ना, तो धीरे धीरे उसियार लगाओ शुरू कर दे उनके दुआरे तक। समझ रहे हो ना? कुछ कुछ लोग समझ पाएंगे मेरी बात। चलिए देखिए आगे, ये क्या हो रहा है, धीरे धीरे इधर को कब्जिया आ रहा है, इधर को बढ़ रहा है ना। अब फोर का भी मल्टीपल करेंगे ऐसे ही, क्या करेंगे, चार का मल्टीपल करेंगे। अजीत यादव, तुम्हारा नाम लेके तो मैं धन्य हो गया, प्रभु कहाँ हो आप। चार का गुणा कर लीजिए, चार चौक सोलह कच्छा, हाँ हासिल आया एक, चार पंचे बीस और हासिल एक इक्कीस का एक, हासिल दो, चार दूना आठ और हासिल दो दस, हाँ हासिल एक, चार तीन बारह और हासिल एक तेरह का तीन, हासिल एक और चार पंचे बीस एक इक्कीस। ध्यान रहे इसमें गलत भी हो सकता है, अगर थोड़ा सा भी गलत हुआ तो ये सारा आंसर गलत। सावधानी हटी की दुर्घटना घटी, याद रखना, ठीक ना। ये गलत भी हो सकता है अगर कहीं थोड़ा भी मिस्टेक हुआ। एक बार फिर से देख लेते हैं। वन का मल्टीपल हुआ तो यही आएगा, ठीक है। टू का मल्टीपल हुआ तो टू टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन और टू टू जा फोर वन फाइव और टू थ्री जा सिक्स, ठीक है, टू फाइव जा टेन, इतना ठीक है। थ्री फोर जा ट्वेल्व, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और वन हो गया सिक्सटीन का सिक्स, कैरी आया वन, थ्री टू जा सिक्स वन सेवन, थ्री थ्री जा नाइन और थ्री फिफ्थ जा फिफ्टीन, ठीक है। फोर फोर जा सिक्सटीन, कैरी आया वन, फोर फाइव जा ट्वेंटी और वन ट्वेंटी वन हो गया, फोर टू जा एट, हाँ फोर टू जा एट और यहाँ पे टू कैरी आया था, एट टू टेन, कैरी आया वन और फोर थ्री जा ट्वेल्व यानी चार तीन बारह, एक तेरह तीन हासिल एक और फोर फाइव जा ट्वेंटी एंड ट्वेंटी वन। सही है ना? सही है ना भैया? हाँ चलिए, तो क्या होगा, ये चार जुड़ जाएगा पूरा पूरा, चार के नीचे कुछ नहीं जुड़ जाएगा। आठ पाँच तेरह का तीन हासिल एक, दो दो चार और हासिल एक कितना हो जाएगा पाँच। ये सब पूरा जुड़ जाएगा आपस में, पाँच तीन आठ, आठ छः चौदह, चौदह छः बीस, इधर कोई हासिल नहीं आया था, बीस का जीरो हासिल आया दो, अब इसमें हासिल दो जोड़ देंगे तो पाँच दो हो गया सात, छः तेरह, तेरह सात बीस, एक इक्कीस का एक हासिल आया दो, फिर हासिल दो इसमें जोड़ देंगे तो दो हो जाएगा, नौ ग्यारह का एक हासिल एक, पाँच एक छः और हासिल एक सात, तीन दस का जीरो हासिल आया एक, एक एक दो एक तीन, ये दो। देखिए अगर अब आपको जोड़ना भी नहीं आ रहा तो ये आपकी गलती है, समझ में आया ना? आया ना समझ में? हाँ भैया आया सबको। इनको क्या किया मैंने, इन सबको जोड़ा है आपस में, इन सबको जोड़ा है आपस में। इनके नीचे कुछ नहीं है, क्रॉस का चिन्ह लगा है। जिनको कंफ्यूज मार रहा है ना वो जीरो लिख सकते हैं इनके नीचे, जिनको कंफ्यूजन कर रहा है वो इनके नीचे जीरो भी लिख सकते हैं। अरे ये यहाँ पे ना लटकाओ ऊपर में, इसके सामने लिखो बराबर का दर्जा दे के। चलो समझ में आया ना? हाँ मोंटी गेमिंग भाई नंबर चल रहा है बाबू नीचे, उस पर आप कांटेक्ट करिए, अपना सब बुझाइए जो कहना चाहते हो। हाँ उसी पे कांटेक्ट करके खूब बुझा लीजिए, क्लास में मत डिस्टर्ब करिए, निवेदन है आपसे विनम्र पूर्वक। चलिए कुछ लोग बोल रहे हैं कि हम कानपुरिया भाषा बोलते हैं, भाई हम सुल्तानपुरिया हैं, यूपी से ही हैं, यूपी सुल्तानपुर आप सभी जानते हो। अवध में तो हम ये जो अवधी भाषा बोलते हैं ना, अवध आप सभी जानते हो ना, विश्वविख्यात है। और माननीय मुख्यमंत्री जी के, योगी जी के आ जाने से तो वैसे भी जहाँ लोग नहीं जानते थे वो भी जानने लगे। तो अयोध्या ही मंडल भी लगता है हमारा, तो है उधर से। तो कानपुर हुआ या अयोध्या हुआ या बनारस, ये प्रयागराज, ये सब एक है। तो भाषा वही होती है, बिहारी तो है नहीं, बिहारी बोलेंगे ऐली तैली, बिहारी तो हमें खुद नहीं समझ में आती है। हम्म समझ गए ना, इसको लिख लीजिए। बहुत टाइम ज़्यादा हो रहा है, मुझे जल्दी जल्दी आगे बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो आज एक बहुत लंबी कहानी हो जाएगी। यही ज़्यादा था जो टाइम लेने वाला था, बाकी अब टाइम लेने वाला कुछ नहीं बचा है। हम्म ठीक है। आचार्य बलराम शास्त्री मैहर चित्रकूट यूपी से हैं। हाँ चलिए ठीक है। अब देखिए इसमें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, जिन्हें आपको लिखना है या सुनना है या समझना है, दोनों में से एक करना है, सब में से। देखिए जैसे हर एक किसी की एक क्वालिटी होती है, एक गुण होता है ना। जैसे हम हैं तो हमारा कोई गुण है, कोई आदत है, हाँ आदत है आपको पढ़ाना, बीच बीच में बोलते रहना, हाँ मतलब आदत से मजबूर हैं कि हम बीच बीच में बोलते रहते हैं। हम्म तो हम क्या बताने वाले हैं, इधर साइड समझिए, वही बताने वाले हैं। जैसे हमारी आदत है, वैसे ये गुड़ा की भी कुछ आदत है, कुछ प्रॉपर्टी है, वो मैं बताने वाला हूं। ठीक है, लिखिए क्या है, कुछ प्रॉपर्टी है वो लिखिए इधर साइड में। आइए, जैसे नंबर एक अगर आप लोग चाहो तो लिख लो या फिर सुन लो भाई, जैसे भी अच्छा लगे। हाँ पहली प्रॉपर्टी क्या है, या आप पॉइंट डाल डाल के लिख लीजिए, कहीं ये पूछा नहीं जाएगा, लेकिन आपको रहना चाहिए पता, आपको अता पता रहना चाहिए। ठीक है, दो संख्याओं के गुणा में उनका क्रम बदलने पर उनके गुणनफल में कोई फर्क नहीं पड़ता है।
ये गुणा की क्या प्रॉपर्टी है, इसकी विशेषता है कि अगर दो संख्या का गुणा हो रहा है, जैसे मान लेते हैं कि दो संख्या में हमने गुणा कर दिया तीन का छह में, तो ये हो गया अठारह। इनके क्रम मैंने बदल दिए, छह को पहले कर दिया, तीन को बाद में, तब भी अठारह ही होगा, यानी इनके उत्तर में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये पहला प्रॉपर्टी था। दूसरा देख लीजिए भैया, देख लीजिए प्यार से देख लीजिए। दूसरा प्रॉपर्टी ये है मल्टीपल का कि किसी भी संख्या में अगर एक से गुणा किया जाए वन से, तो हमेशा वही संख्या आती है, कोई संख्या में बदलाव नहीं होता है। ठीक है, ये भी एक इसका क्या है, प्रॉपर्टी है, इसका गुण प्रगुण है। कोई भी संख्या में अगर एक से गुणा करते हैं तो उसके मान में कोई प्रकार का बदलाव नहीं होता है। ये हो गया दो एग्जाम्पल, इससे ज्यादा नहीं बताने वाला हूं। ठीक है, समझ रहे हैं ना आप लोग? अगर किसी को लग रहा है कि नहीं ये प्रॉपर्टी गलत है तो बता दो हमें कि नहीं आप ये गलत बता रहे हो, ऐसा नहीं होता है। बताइए। मोंटी गेमिंग, चुलबुले अंश, भाई ये चुलबुले अंश आपने क्या बताया था, आपका नाम क्या है ये? अच्छा, शायद आपने बताया था कि अंश आपके बेटा का नाम है, हाँ, और आपका नाम है कुछ और, पता नहीं, शायद खुशबू या खुशी या फिर जो भी हो। ठीक है, आगे बढ़े। मुझे थोड़ा थोड़ा आपकी बार कंफ्यूज हो रहा है क्योंकि मैं कई दिन से क्लास नहीं लिया, रेगुलर क्लास होती ना तो मुझे हर किसी का नाम याद रहता है। चलिए जाने दीजिए, आगे क्या करना। तीसरा नंबर, हम्म, किसी संख्या में सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ या पाँच सौ डॉट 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 नौ सौ तक, अगर किसी भी संख्या में, अगर किसी भी संख्या में क्या करना है, सौ से, दो सौ से, तीन सौ से, चार सौ से या ऐसे डॉट डॉट करके नौ सौ तक, अगर इससे गुणा करना है तो हमें इससे गुणा करने की कोई जरूरत नहीं होती है। सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, उस दी गई संख्या को वन टू थ्री फोर में से क्रमशः जो भी नंबर रहता है उसमें का सिर्फ एक अंक ले लेते हैं, उससे गुणा करके लास्ट में दो जीरो लगा देते हैं बस। ठीक है, जैसे देखिए अगर हमें मल्टीपल करना हो 44 को 100 से, तो इस तरह इसकी प्रॉपर्टी है तीसरी कि अगर इस कंडीशन में कहीं मिलता है तो आपको सिर्फ वन देखना है बस, इसको हटा देना है। तो वन का मल्टीपल तो भाई कर ही लोगे, जो भी <clears throat> नंबर होगा वही आएगा। और लास्ट में क्या करते हैं, जो दो, जो दोनों शून्य होता है ना उसको लगा देते हैं बस, ये आंसर हो गया।
समझ में आया ना? आया ना समझ में? यानी किसी भी नंबर का अगर इस तरह के मल्टीपल करने हैं, जैसे मान लो मैंने 500 का करने को बोला, तो आपको 38 को सिर्फ 5 से मल्टीपल करना है बस, लास्ट में दो जीरो लगा देनी है, ठीक है। मतलब सारी लंका जल गई है, इनको ही नहीं पता है कि लंका काहे जली। हाँ पूछ रहे मल्टीपल क्या है। अब तो आपको ब्रह्मा बता सकते हैं, सीधा सीधा उतार लेंगे तो वही बताएंगे, अब बाकी तो इंसान नहीं बता सकता है, ठीक है। तो इसको आप लोग कर लेंगे। चलिए मल्टीपल कर लीजिए, पाँच अट्ठे चालीस, हाफिल आया चार, पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस। ये मैंने पाँच का मल्टीपल थर्टी एट में किया तो इतना आया है, ठीक है। लास्ट में दो जीरो था, इसके लास्ट में दो शून्य लगा लोगे, ये आंसर हो गया फाइनल। ये होता है तरीका करने का। इसमें किसी को कोई डाउट, हैरानी, परेशानी नहीं होनी चाहिए। फटाफट हम लोग आगे बढ़ते हैं। हम्म ठीक है, ये हो गया। इसी तरह से अगर किसी भी संख्या में, अगर किसी भी संख्या में एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार या चार हज़ार, पाँच हज़ार, छः हज़ार, आठ हज़ार, नौ हज़ार, दस हज़ार का इस तरह से गुणा करना होता है तो उसमें भी ऐसे ही करते हैं। उसमें लास्ट में दो जीरो की जगह पे तीन जीरो लगाते हैं बस, ठीक है। लास्ट में क्या करते हैं, दो जीरो की जगह तीन जीरो लगाते हैं। तो साथियों ये पॉइंट वाली बात जो है वो क्या हो गई, खत्म हो गई।